हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज बच्चों हम लोग सॉल्यूशन करने जा रहे हैं सेवेंथ Bio-Chem के बारे में। सेवेंथ Bio-Chem में बायोलॉजी में जो हमने टॉपिक लिया है वो टॉपिक है सेल बायोलॉजी फर्स्ट, जिसमें 100 क्वेश्चंस मैंने आपको दिए हैं। ये 100 क्वेश्चंस जो है एनसीईआरटी बेस्ड है, एग्जाम ओरिएंटेड है। उम्मीद आपने एंजॉय किया होगा। अब हम बच्चों इसका सॉल्यूशन जो है वो यहाँ पे करने जा रहे हैं। Myself Lalit Soni, team botany CLC Sikar. Centrioles arise from तारक केंद्र निम्न से बनते हैं। तो जैसे कि अपने को पता है कि कोई भी एक जो सेल है, सेल भी कौन सी अपन कह सकते हैं, animal cell, because animal cell के अंदर ही जनरली अपन क्या कह सकते हैं, सेंट्रोसोम मिलते हैं। तो इस सेंट्रोसोम की बात अपन करें जो कि मेम्ब्रेनलेस होता है, इस सेंट्रोसोम के अंदर टू सेंट्रियोल होते हैं। तो सेंट्रियोल आते कहां से है, कहां से बनते हैं सेंट्रियोल? तो अपन कह सकते हैं इसके अंदर एस फेस के अंदर जब सेंट्रोसोम डिवीजन करता है तो सेंट्रोसोम डिवीजन करके नया सेंट्रोसोम बनाता है। इस टाइम पर जो सेंट्रोसोम के दोनों सेंट्रियोल है वो डिवीजन करके क्या करते हैं, नए सेंट्रियोल बनाते हैं। तो जब सेंट्रोसोम का डुप्लीकेशन होगा, जब वन सेंट्रोसोम से टू सेंट्रोसोम बनते हैं, उसी टाइम पर सेंट्रोसोम में जो सेंट्रियोल है वो भी न्यू सेंट्रियोल का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहां पर लिखा हुआ है that pre existing centriole, बिल्कुल करेक्ट है। डी नोवो, थोड़ा सा बताना चाहूंगा मैं आपको डी नोवो का मतलब क्या है। डी नोवो का मतलब होता है कोई भी चीज जो है, अगर कोई ऑर्गेनली, कोई भी स्ट्रक्चर अगर जीरो से बनती है, वो प्री एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर से नहीं बनती है, बल्कि वो किसी अदर स्ट्रक्चर से बनती है, उसे कहते हैं de novo origin. Just like endoplasmic reticulum ER. ER का फॉर्मेशन प्री एग्जिस्टिंग ईआर से नहीं होगा, बल्कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो फॉर्मेशन करती है ईआर का। फिर ईआर से फॉर्मेशन किसका होता है, गोल्जी बॉडी का। तो ईआर का, गोल्जी बॉडी का, लाइसोसोम का, इनका फॉर्मेशन डी नोवो होता है। इनका फॉर्मेशन प्री एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर से नहीं होता, इनका निर्माण पूर्व स्थित संरचना से नहीं होता। ठीक है, तो यहां पे आंसर जो है सेंट्रियोल का ओरिजिन कहां से होगा, सेंट्रियोल कहां से अराइज होता है, प्री एग्जिस्टिंग सेंट्रियोल से। Then correct answer यहां पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद में बच्चों आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट अपने सामने जो यहां पर है देख लेते हैं। नेक्स्ट है which of the following is correct regarding the given figure. नीचे दिए गए चित्र के बारे में कौन सा विकल्प सही है? तो सबसे पहले बताना चाहूंगा मैं आपको, ये यहां पर एक डायग्राम है जो कि किसका है, ये बच्चों यहां पे क्रोमोसोम का डायग्राम है।
ये क्या है? क्रोमोसोम का डायग्राम है। और इस क्रोमोसोम के डायग्राम के अंदर वन, टू, थ्री एंड फोर, ये जो आप यहां पर देख रहे हो ये क्या है? ये आर्म्स है। और बिल्कुल सेंटर में जो आप देख रहे हो इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं हम लोग सेंट्रोमियर, इसे हम लोग बोलते हैं गुणसूत्र बिंदु, ठीक है। इसके बाद में ये जो आप यहां पर दो स्ट्रक्चर देख रहे हो ये क्या हो गई? ये यहां पे हो गई काइनेटोकोर। तो अपन कह सकते हैं नंबर ऑफ सेंट्रोमियर, कितने सेंट्रोमियर है? तो देखो बच्चों यहां पर सिर्फ एक ही सेंट्रोमियर है। नंबर ऑफ काइनेटोकोर, एक तो क्या हो गया centromere, number of kinetochore one and two, यहां पर कितने काइनेटोकोर है? Two, and number of arms one two three four, arms यहां पे कितने हो गए? फोर। तो इस तरीके से अपन कह सकते हैं कि यहां पर ये कुछ कंडीशंस थी। अब देखते हैं वन टू फोर, तो वन टू फोर, करेक्ट आंसर यहां पे हो गया सेकंड ऑप्शन, ठीक है। इस तरीके से बच्चों अपन कह सकते हैं क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो गया? सेकंड। आगे देखते हैं इसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट है the lipid molecules present in plasma membrane have polar heads and non polar tails as shown in figure. Plasma झिल्ली में उपस्थित लिपिड अणुओं में ध्रुवीय सिरे एवं अध्रुवीय पुच्छ होती है। तो यहाँ पे सिर हेड कैसा होता है? ध्रुवीय, और यहाँ पर पुच्छ कैसी होती है? अध्रुवीय, जैसे कि चित्र में दर्शाया गया है। तो which option represent the correct arrangement of lipid in lipid bilayer? Lipid द्विसतह में लिपिड की सही व्यवस्था को कौन सा विकल्प शो करता है? तो अपने को पता है कि सेल मेम्ब्रेन के अंदर कुछ इस तरीके से कंडीशंस होती है। ये बच्चों यहां पर कौन है? लिपिड के मॉलिक्यूल्स हुआ करते हैं। ये यहाँ पे क्या आ गई? प्रोटीन। इस तरीके से क्या आते हैं? लिपिड के मॉलिक्यूल्स। इस तरीके से यहाँ पे प्रोटीन्स वगैरह अवेलेबल होती है। तो देखो लिपिड के मॉलिक्यूल कुछ इस तरीके से होते हैं कि उनके जो हेड है वो हेड बाहर की तरफ होते हैं, वो हेड आउटसाइड की तरफ होते हैं, क्योंकि बाहर की तरफ देखो यहां पर क्या होता है? एक्वस मीडियम, और यहां पर भी क्या होगा? Aqueous medium. Aqueous medium का मतलब यहां जल पाया जाता है, और हेड जो है ये हाइड्रोफिलिक होता है, ये जल के साथ स्नेह करता है। यही कारण है कि ये जो हाइड्रोफिलिक हेड है, जो जल के साथ स्नेह करने वाला हेड है, वो जल की तरफ होता है, मतलब वो बाहर की तरफ हुआ करता है। तो इसका जो अरेंजमेंट है आप देख सकते हैं, वो अरेंजमेंट कौन सा हो गया? वो अपने पास में हो गया इस तरीके से सेकंड, या आप यहां बता सकते हो इसका अरेंजमेंट जो है वो हो गया। तो आंसर यहां पे हो गया सेकंड ऑप्शन। आगे चलते हैं इसके बाद में Next question number four, a scientist isolated the plasma membrane from some animal cell and put them in a solution of chemicals that have stabilized the membranes. When she added a small amount of a salt solution, she discovered that although the membrane seemed intact, the amount of protein is increased. Stabilizing solution were probably. इसका मतलब ये है कि एक साइंटिस्ट, उस साइंटिस्ट ने क्या किया, जैसे कि दिया हुआ यहाँ पर एक एनिमल की जो सेल है उसमें से सेल मेम्ब्रेन को, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को अलग करके केमिकल के अंदर डाल दिया, और उस केमिकल के अंदर एक सॉल्यूशन है, एक साल्ट सॉल्यूशन है, और ये जो साल्ट सॉल्यूशन है वो क्या कर सकता है, इसको स्टेबल बना रहा है। फिर उसके बाद में वो क्या देखता है कि यहाँ पर इसके अंदर झिल्ली अखंड दिखाई देती है, किंतु स्थिरक विलयन में प्रोटीन की मात्रा बढ़ गई, स्थिरक विलयन में प्रोटीन की मात्रा बढ़ गई, तो स्थिरक विलयन में नए प्रोटीन कौन से हैं? देखो सीधी सी बात है, कोई भी सेल मेम्ब्रेन है, उस सेल मेम्ब्रेन के अंदर प्रोटीन जो है वो दो टाइप की होती है। आप कह सकते हैं ये जो प्रोटीन है वो कौन सी है, इंट्रिंसिक प्रोटीन, एंड ये जो सरफेस पर प्रोटीन हुआ करती है ये होती है एक्सटर्नल प्रोटीन। एक लाइन है बच्चों एनसीईआरटी की कि पृथक करने के आधार पर on the basis of separation there are two types of protein, extrinsic protein and intrinsic protein. Extrinsic protein वो है जो सरफेस पर होती है, और कोई भी स्ट्रक्चर अगर सरफेस पर है तो उसको इजीली हम लोग क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। अगर कोई एम्बेडेड है, अंदर धसी हुई है, तो उसको सेपरेट करना क्या होता है, काफी मुश्किल होता है। तो जैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि सॉल्यूशन के अंदर कुछ प्रोटीन आ गई, तो वो प्रोटीन आएगी जो सेल मेम्ब्रेन में लेस स्टेबल है, कम स्थायी है। और कम स्थायी प्रोटीन कौन सी होती है, आप कह सकते हो एक्सट्रिंसिक प्रोटीन होती है। It is also called peripheral protein. तो आंसर यहाँ पे क्या हो गया, पेरिफेरल प्रोटीन, क्योंकि जो पेरिफेरल प्रोटीन है वो लेस स्टेबल है, वो कम स्थायी है, इसका मतलब वो इजीली मेम्ब्रेन से बाहर निकल जाएगी और सॉल्यूशन के अंदर आपको वो मिल जाएगी। तो यहाँ पे आंसर जो है वो कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। Okay, then after next question number five, select one which is not true for ribosome. Ribosome हेतु जो सत्य नहीं है उसे चुने। Made up of two sub unit, बिल्कुल अपन कह सकते हैं चाहे कोई सा भी राइबोसोम हो, सेवेंटी एस हो चाहे एटी एस हो, दोनों ही राइबोसोम के अंदर टू सब यूनिट्स होती है, एक स्मॉल और एक लार्ज। फ्रॉम फॉर्म पॉलीसोम, बिल्कुल अपन कह सकते हैं जो एमआरएनए होता है उस एमआरएनए के साथ में जब मैनी राइबोसोम्स इस तरीके से अटैच होंगे, you ribosome भी कौन से, सेवेंटी एस, तो फॉर्मेशन किसका होगा, पॉलीसोम का। तो one mRNA with many ribosome, एक एमआरएनए अनेकों राइबोसोम के साथ जब मिलता है तो आप इस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, पॉलीसोम कहते हैं। तो देखो बच्चों, पॉलीसोम के फॉर्मेशन के लिए बिल्कुल रिक्वायरमेंट किसकी होती है, राइबोसोम की। मे अटैच टू एमआरएनए, एमआरएनए से संलग्न हो सकते हैं, बिल्कुल आपके सामने है। देखो यहाँ पे राइबोसोम है और ये राइबोसोम एमआरएनए के साथ में क्या है, एसोसिएट है, उसके साथ में अटैच है। Have no role in protein synthesis, no way, protein संश्लेषण के लिए इसमें कोई भूमिका नहीं है, ये गलत स्टेटमेंट है। राइबोसोम को तो प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं और जो प्रोटीन की फैक्ट्री है वो तो निश्चित रूप से क्या बनाएगी, प्रोटीन बनाएगी। Ribosome is responsible for protein formation. Then यहां पे आपको not true पूछा है तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया, फोर्थ। आगे चलते हैं, Which one of these is not a eukaryotic? निम्न में से कौन यूकैरियोटिक नहीं है? ये बच्चों बहुत ही एग्जाम ओरिएंटेड NEET का फेमस क्वेश्चन आप इसे कह सकते हो। जैसे यहाँ पे आपको कौन सा यूकैरियोट नहीं है वो बताना है, तो यूग्लिना आप कह सकते हैं प्रोटिस्टा किंगडम में आता है, एनाबिना एक साइनोबैक्टीरिया है मोनेरा किंगडम में आता है, स्पायरोगायरा एक एल्गी होता है आप कह सकते हैं प्लांटी किंगडम में है, एगेरिकस एक क्या होता है फंजाई है, ठीक है। तो इस तरीके से अपन कह सकते हैं कि ये जो स्पायरोगायरा है वो एक एल्गी है जो कि प्लांटी किंगडम के अंदर आता है। तो मोनेरा किंगडम जो होता है, मोनेरा किंगडम के अंदर जो मेंबर है वो यूकैरियोटिक नहीं होता, मोनेरा किंगडम में जो मेंबर है वो प्रोकैरियोटिक होता है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, मोनेरा किंगडम, जिसका एग्जांपल क्या हो गया, एनाबिना। तो इसमें कौन सा जो है वो यूकैरियोटिक नहीं है, एनाबिना, क्योंकि ये मोनेरा में है। बाकी प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया वो कैसे होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं। नेक्स्ट इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन की बात अपन करें, Membranous structure found in cyanobacteria which contain pigments. Cyanobacteria में पाई जाने वाली झिल्ली युक्त संरचना जिसमें वर्णक पाए जाते हैं। बताना चाहूंगा मैं आपको कि साइनोबैक्टीरिया एक प्रोकैरियोटिक सेल है और साइनोबैक्टीरिया कैपेबल है फोटोसिंथेसिस करने के लिए, मतलब साइनोबैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस कर सकती है और जब जब कोई सेल फोटोसिंथेसिस कर सकती है उसमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होगा, जरूर होगा, और वो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट साइनोबैक्टीरिया में जहां पर है उसे आप लोग कहते हैं क्रोमेटोफोर। साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल जो है ये एक रेजिडुअल बॉडी है। Gas vacuole is also a residual body. Phosphate granule is also a residual body, एक अवशिष्ट काय है। लेकिन जो क्रोमेटोफोर है जिसे आप वर्णिकी लवक भी कह सकते हो, ये क्रोमेटोफोर ही है जो फोटोसिंथेसिस के लिए रेस्पॉन्सिबल है साइनोबैक्टीरिया में, क्योंकि इसी में फोटोसिंथेटिक पिगमेंट पाए जाते हैं। Then answer बच्चों यहां पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट इसके बाद में आगे देखें question number eight, different cells have different size, arrange the following cells in an ascending order of their size and select the correct option. विभिन्न कोशिकाओं के आकार भिन्न भिन्न है, निम्नलिखित कोशिकाओं को उनके आकार के अनुसार बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित कर सही विकल्प को चुने। एनसीईआरटी में दो चीजें होती हैं, कोशिकाओं का आकार, कोशिकाओं की आकृति, size of cell and shape of cell. एक बात अपन यहां पे कह सकते हैं कि साइज ऑफ सेल, कोशिका का आकार कुछ भी हो सकता है, लेकिन कोशिका की आकृति जो होती है वो निर्भर करती है कि वो कार्य क्या करती है। कोशिका की आकृति, the shape of cell depends on function of cell.
देखिए यहाँ पे साइज की बात कर रहे हैं, आपको पता होगा माइकोप्लाज्मा जो है ये बच्चों माइकोप्लाज्मा स्मॉलेस्ट सेल है, सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? माइकोप्लाज्मा है। इसके बाद आप कह सकते हैं बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो होता है वो आप कह सकते हैं कि माइकोप्लाज्मा से लार्ज है, बड़ी होती है, 3 माइक्रोमीटर टू 5 माइक्रोमीटर इसकी साइज होती है। ह्यूमन की आरबीसी जो है अप्रोक्सीमेटली 7 माइक्रोमीटर है, तो यहाँ पे आ गया ह्यूमन की आरबीसी। ऑस्ट्रिच एग, ये जो है आप कह सकते हैं शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी सेल होती है, लार्जेस्ट सेल है। तो स्मॉलेस्ट सेल कौन सी है? माइकोप्लाज्मा। लार्जेस्ट कौन सी है? Ostrich egg. और ये दो डाटा जो है आपको एनसीईआरटी में गिवन है। तो बच्चों यहाँ पे आंसर देखो, मैं एसेंडिंग ऑर्डर की बात कर रहा है तो सबसे स्मॉल कौन सी हो गई? माइकोप्लाज्मा ए। ओके, तो थर्ड ऑप्शन नहीं होगा, फोर्थ ऑप्शन नहीं होगा। माइकोप्लाज्मा के बाद में बैक्टीरिया, बैक्टीरिया यहाँ पे हो गया डी, उसके बाद में आरबीसी, उसके बाद ऑस्ट्रिच एग। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 की बात अगर अपन यहाँ पे करें, Who propose the fluid mosaic model of plasma membrane. बच्चों आजकल पता है आपको एनटीए ने NEET के अंदर कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड सिलेबस आता है, कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो पूरा पेपर जो है हमारा फोकस है कि एनसीईआरटी आपको अच्छे से कवर करा दे, उसके आसपास का जो मैटर है वो भी आपको यहाँ पे हम करा देंगे। प्लाज्मा झिल्ली के तरल किरमिर नमूने को किसने प्रतिपादित किया? तो आपको पता है कि जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है उसको दिया था किसने? सिंगर एंड निकोलसन ने। कैमिलियो गोल्जी ने ये मॉडल नहीं दिया था, उसने गोल्जी बॉडी की डिस्कवरी की थी। स्लाइडेन एंड स्वान इन्होंने सेल थ्योरी दी थी। रॉबर्ट ब्राउन इन्होंने केंद्रिका न्यूक्लियोलस की डिस्कवरी की थी। सिंगर एंड निकोलसन ये दो ऐसे साइंटिस्ट है जिसने क्या किया था, प्लाज्मा झिल्ली के एक तरल किरमिर नमूने को प्रतिपादित किया, इन्होंने दिया था fluid mosaic model. Next question number 10, what is tonoplast? Tonoplast क्या है? तो जैसे बताऊं मैं आपको, कोई भी जो प्लांट सेल होती है उस प्लांट सेल के अंदर एक बड़ी स्ट्रक्चर है that is called vacuole, जिसे आप कह सकते हो सेप वैक्यूल। तो वैक्यूल जो होती है उसकी जो मेम्ब्रेन है जो कि सिंगल होती है, इसी को आप लोग कहते हो tonoplast. Then outer membrane of mitochondria, नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी झिल्ली नहीं है। Inner membrane of chloroplast, chloroplast की आंतरिक झिल्ली, no. Membrane boundary of vacuole of plant cell, बिल्कुल प्लांट सेल में जो वैक्यूल है जिसे आप कहते हो सैप वैक्यूल, उसकी जो बाउंड्री है, उसकी जो मेम्ब्रेन है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? टोनोप्लास्ट कहते हैं। Cell membrane of plant cell, एक पादप कोशिका की कोशिका झिल्ली, नो वे। तो अपन यहाँ पे कह सकते हैं कि टोनोप्लास्ट क्या है? रिक्तिकाओं की सीमा है, बाउंड्री है वैक्यूल्स की। कौन सी वैक्यूल? सैप वैक्यूल। तो आंसर यहाँ पे थर्ड ऑप्शन हो गया। Next question number 11, Which of the following is not true for eukaryotic cell? एक यूकैरियोटिक कोशिका हेतु निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? Cell wall is made up of peptidoglycan. No, peptidoglycan जो है ये प्रोकैरियोटिक सेल की सेल वॉल को बनाता है, न कि यूकैरियोटिक सेल की सेल वॉल बनाता है। It has 80S type of ribosome present in the cytoplasm. कोशिका द्रव्य में 80S प्रकार के राइबोसोम उपस्थित होते हैं। बिल्कुल सही है। जो यूकैरियोटिक सेल है उसमें 70S ribosome and 80S ribosome दोनों होते हैं। 70S तो किसमें होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं, क्लोरोप्लास्ट में होते हैं। साइटोप्लाज्म के अंदर जो भी राइबोसोम है वो कैसे होते हैं? 80S होते हैं। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया कंटेन सर्कुलर डीएनए, तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है बिल्कुल अपन कह सकते हैं उसमें क्या होता है? सर्कुलर डीएनए होता है, क्योंकि उसका जो ओरिजिन है वही आप कह सकते हो प्रोकैरियोटिक सेल से हुआ था। Membrane bound organelle are present, बिल्कुल झिल्ली आबद्ध अंगक जो है वो यूकैरियोटिक सेल में ही होते हैं। प्रोकैरियोटिक सेल में सिर्फ एक ऑर्गेनली है राइबोसोम, वो भी मेम्ब्रेन लेस है। तो यहां पे आपको पूछा है कि कौन सा नॉट ट्रू है, then answer is first option. तो 11 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो गया first option. Next question number 12, which of the following is not a function of cytoskeleton? एक कोशिका में कोशिका कंकाल का कार्य निम्न में से क्या नहीं है? इंट्रासेलुलर ट्रांसपोर्ट, नो, ये इसका फंक्शन नहीं है। भी कोई भी जो सेल है उस सेल के अंदर की तरफ जो प्रोटीन की शीट लगी होती है, सेल के अंदर की तरफ चारों तरफ जो प्रोटीन की शीट लगी होती है, उस शीट को हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं साइटोस्केलेटन। ठीक है, तो ये जो साइटोस्केलेटन है उसका फंक्शन जो है वो मैकेनिकल सपोर्ट देना है, न कि वो किसी ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। Maintenance of cell shape and structure, बिल्कुल सही एनसीईआरटी की लाइन है। Provide mechanical support, cell motility, बिल्कुल जो सेल की मोटिलिटी होती है, अगर सेल डिस्प्लेस हो रही है तो पूरी सेल एक साथ डिस्प्लेस होए, इस पूरी सेल को एक साथ बांधे रखता है, उस पूरी सेल को एक साथ जोड़े रखता है कौन? साइटोस्केलेटन। तो अपन कह सकते हैं कि जो साइटोस्केलेटन है वो मोबिलिटी के अंदर भी क्या करता है? हेल्प करता है। ट्रांसपोर्ट का इससे कोई मतलब नहीं है। तो आंसर यहां पे हो गया first option. Next question number 13, microtubules are absent in, निम्न में से किसमें माइक्रोट्यूबुल अनुपस्थित होती है? माइक्रोट्यूबुल्स जो है आप सबको पता है, माइक्रोट्यूबुल का फॉर्मेशन किससे होता है? ट्यूबुलिन प्रोटीन से होता है। तो वो कहां एब्सेंट है, आइए देखते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, बच्चों माइटोकॉन्ड्रिया में कोई माइक्रोट्यूबुल नहीं होती, ऐसी कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है जिसमें कॉन्ट्रेक्शन वगैरह हो, तो यहां पे कोई माइक्रोट्यूबुल नहीं होगी। फ्लैजिला, बिल्कुल, spindle fibre and centriole, flagella, spindle fibre and centriole, इन तीनों का जो फॉर्मेशन आप कह सकते हैं किससे होता है? माइक्रोट्यूबुल से होता है। ठीक है, तो यहां पे जो माइक्रोट्यूबुल है वो माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं होती। आंसर यहां पे हो गया first option. Next question number 14 की बात अपन करें, Match column first with column second and select the correct option the codes given below. स्तंभ एक को स्तंभ दो से मिलान करें तथा नीचे दिए गए कूटों से सही विकल्प का चुनाव कीजिए। यहां पे है Leeuwenhoek, Leeuwenhoek first saw and describe a living cell. बिल्कुल सबसे पहले जो सेल है उसको देखा था रॉबर्ट हुक ने, लेकिन जो लिविंग सेल है सबसे पहले उसकी डिस्कवरी किसने की थी? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने की थी। रॉबर्ट ब्राउन। तो एनसीईआरटी के अंदर जो 8 नंबर चैप्टर है इलेवेंथ के एनसीईआरटी में, उसके फर्स्ट पेज पर नीचे की तरफ आपने देखा हुआ लिखा हुआ है कि जो न्यूक्लियस है उसकी डिस्कवरी की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। तो न्यूक्लियस की डिस्कवरी की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। इसकी मैचिंग किससे होगी? थर्ड से हो गई। स्लाइडेन एंड स्वान, इन्होंने सेल थ्योरी को दिया था। स्लाइडेन ने क्या कहा था? That all plants are composed of different kinds of cell, and Schwann ने कहा था that presence of cell wall is a unique character of plant cell. बिल्कुल, तो अपन इसकी मैचिंग यहाँ देख लेते हैं। ए में यहाँ पे दे रखा है फर्स्ट, ए में यहाँ पे आ रखा है फर्स्ट, थर्ड तो यहाँ पे होगा नहीं। बी में दे रखा है थर्ड, बी में थर्ड दे रखा है। सी में दे रखा है अपने, अ, फोर, सी में फोर दे रखा है, और जो डी है उसमें दे रखा है टू। बिल्कुल, तो करेक्ट आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट बात करें इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में। Omni cellula e cellula, new cells are arised from pre existing cells, this statement was given by. Omni cellula e cellula अर्थात नई कोशिका पूर्व में उपस्थित कोशिकाओं से, अ, उत्पन्न होती है, इस कथन को दिया किसने था? तो अपने को पता है कि ये जो है वो सेल थ्योरी का को मॉडिफाई किया था। सेल थ्योरी के अंदर जो एक ड्रॉबैक रह गया था, that cell theory could not explain that why new cells are arised, how to new cells are arised. तो सबसे पहले इसको ठीक इसने किया था, रुडोल्फ विर्चो ने कहा था। रुडोल्फ विर्चो ने सबसे पहले बताया था कि न्यू सेल का जो फॉर्मेशन है उस न्यू सेल का फॉर्मेशन प्री एग्जिस्टिंग सेल से होता है। तो यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो कौन सा हो गया? Rudolf Virchow. Next question number 16 की बात करें, What is true about genetic material of a prokaryotic cell? किसी प्रोकैरियोटिक कोशिका के आनुवांशिक पदार्थ के बारे में क्या सही है? बिल्कुल देखते हैं। लैक हिस्टोन करेक्ट है। भी किसी भी प्रोकैरियोटिक सेल में हिस्टोन प्रोटीन नहीं होती, बल्कि नॉन हिस्टोन प्रोटीन वहां पे हुआ करती है। Not enveloped by nuclear membrane, बिल्कुल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल में एब्सेंट है, इसीलिए न्यूक्लियस को आप लोग बोलते हो less developed nucleus.
Composed of a single circular DNA molecule. बिल्कुल प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर आप कह सकते हैं कि सिंगल सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल होता है। हालांकि किसी किसी प्रोकैरियोटिक सेल में प्लाज्मिड के फॉर्म में दूसरा डीएनए भी हो सकता है, लेकिन वो एक अलग कंडीशन है। किसी भी प्रोकैरियोटिक सेल में देखा होगा आपने एनसीईआरटी में लाइन दे रखी है कि क्या होता है उसमें सिंगल सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल। अगर मैं इसे बोलता कि ओनली सिंगल, हमेशा सिंगल मॉलिक्यूल होता है, तब वो गलत हो जाता, लेकिन ऑलमोस्ट आप क्या कह सकते हैं, almost single circular DNA molecule इसके अंदर होता है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल के सारे ही कैरेक्टर हैं। Then answer यहाँ पे हो गया fourth option. Next question number 17 की बात अपन यहाँ पे करें, Prokaryotic cells are generally and multiply than the eukaryotic cell. Prokaryotic कोशिकाएं प्राय होती है और यूकैरियोटिक कोशिकाओं की तुलना में गुणित होती है। तो एनसीईआरटी की लाइन है कि प्रोकैरियोटिक सेल की साइज यूकैरियोटिक सेल से स्मॉल होती है, लेकिन जो मल्टीप्लिकेशन है वो प्रोकैरियोटिक सेल का काफी फास्ट होता है। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन की जो सेल है वो 24 आवर्स में डिवीजन करती है, लेकिन ई कोलाई 20 मिनट में कर लेता है। मनुष्य की कोशिका 24 घंटे में विभाजन करती है, पर ई कोलाई की कोशिका मात्र 20 मिनट में कर लेती है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो प्रोकैरियोटिक सेल है are generally smaller and multiply faster than the eukaryotic cell. तो आंसर यहां पे आपके आ गया थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 18 की बात अपन इसमें करें, ग्लाइकोकैलिक्स एक म्यूसिलेज की शीट होती है of a bacterial cell may occur in the form of a loose sheet called or it may be thick and tough than called. तो एनसीईआरटी की लाइन देखी होगी बच्चों आपने, प्रोकैरियोटिक सेल में आउटर मोस्ट लेयर ग्लाइकोकैलिक्स है और वो ग्लाइकोकैलिक्स अगर टफ है, अगर थिक है, अगर टाइट है, उसे कहते हैं कैप्सूल। अगर वो ही लेयर मान लो थिन है, लूज है, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्लाइम लेयर। तो अगर मान लो ये लूज शीट है तो आप इसे क्या कह सकते हो, स्लाइम लेयर कह सकते हैं, और टफ है तो आप क्या कह सकते हो इसको, कैप्सूल। Then answer हो गया सेकंड ऑप्शन 18 नंबर क्वेश्चन में। इसके बाद 19 नंबर क्वेश्चन की बात करें, are self-replicating extra chromosomal segments of a double-stranded circular and naked DNA present in a bacterial cell. दोहरे सूत्र वाले वृत्ताकार व नग्न डीएनए के स्वयं प्रतिकृतिकरण करने वाले बाह्य गुणसूत्रीय खंड होते हैं जीवाणु कोशिका में। क्या बोलती है उसको, जैसे कोई बैक्टीरियल सेल हो गई तो बैक्टीरियल सेल में आप कह सकते हो सबसे बाहर क्या होता है, glycocalyx, cell wall, cell membrane. इस तरीके से बच्चों आप कह सकते हैं यहाँ पे डीएनए होता है।
ये डीएनए इसका मेन डीएनए है, इसे कहते हैं क्रोमोसोमल डीएनए। इसके बाहर, इसके आउटसाइड कई बार, not always, कई बार एक डीएनए और होता है, उसी का नाम क्या होता है? प्लाज्मिड। तो प्लाज्मिड क्या हो गया? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए हो गया, इस क्रोमोसोमल डीएनए के बाहर हो गया एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। आंसर क्या है इसका? प्लाज्मिड, बिल्कुल। न्यूक्लियोइड तो इसी का नाम होता है, क्रोमोसोमल डीएनए को क्या कहते हैं? न्यूक्लियोइड कहते हैं। मेसोसोम ये यहाँ पे होता नहीं है, तो सेल मेम्ब्रेन का एक्सटेंशन होता है। बैक्टीरियोफेज एक वायरस होता है, तो आप कह सकते हो कि सेल्फ रेप्लिकेटिंग, अपने आप का रेप्लिकेशन कर सकता है। क्यों कर सकता है? क्योंकि इसमें कौन सा जीन है? ओरिजिन है, ठीक है, अपने आप का रेप्लिकेशन कर सकता है। क्रोमोसोमल डीएनए के बाहर है तो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए हो गया, और सर्कुलर है, ठीक है, नेक्ड डीएनए है। नेक्ड क्यों है? क्योंकि यहां पर हिस्टोन प्रोटीन नहीं है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी नहीं है। तो आंसर यहां पे हो गया first option. Next question number 20, plant cells differ from animal cells in having. पादप कोशिका जंतु कोशिका से निम्न की उपस्थिति में भिन्न है। तो प्लांट सेल में क्या होता है? सेल वॉल बिल्कुल होती है, प्लास्टिड बिल्कुल प्लांट सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है, प्लास्टिड होता है। हालांकि प्लास्टिड के तीनों टाइप होते हैं, क्लोरोप्लास्ट भी हो सकता है, ल्यूकोप्लास्ट भी हो सकता है, क्रोमोप्लास्ट भी हो सकता है। ए लार्ज सेंट्रल वैक्यूल, बिल्कुल, तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। ये सारी की सारी कंडीशन जो है वो प्लांट सेल में है, बट एनिमल सेल में ये सब एब्सेंट होते हैं। एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती, प्लास्टिड नहीं होता, लार्ज सेंट्रल वैक्यूल नहीं होती है। समटाइम्स एनिमल सेल में वैक्यूल हो भी सकती है, बट वो लार्ज नहीं होगी, स्मॉल होगी, लेस डेवलप्ड होगी, जो काफी कम कंडीशन में होती है। इसके बाद next question number 21, polyribosomes are aggregation of. Polyribosome निम्न में से किसका समूह है? तो अपन जानते हैं कि जो एमआरएनए हुआ करता है, जो एमआरएनए होता है उस एमआरएनए के साथ में जो राइबोसोम्स होते हैं वो राइबोसोम्स इस तरीके से एग्रीगेट हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, और फॉर्मेशन किसका होता है? पॉलीसोम का। तो राइबोसोम एंड आरआरएनए नहीं भाई, आरआरएनए नहीं होता, एमआरएनए होता है। Peroxisome no. Several ribosomes held together by a string of mRNA, बिल्कुल एक एमआरएनए का जो धागा है उसमें बहुत सारे राइबोसोम पिरोए गए हैं, ऐसा अपने को लगता है। आरआरएनए नो, तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन। 22 की बात करते हैं। Which of these is not correct regarding ribosome? Ribosomes के संबंध में निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? नॉन मेम्ब्रेन बाउंड, बिल्कुल अपन कह सकते हैं राइबोसोम क्या है, मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होता। Present on RER and in the cytoplasm, बिल्कुल साइटोप्लाज्म के अंदर होता है और जो आरईआर है उसके ऊपर भी होता है। Absent in chloroplast and mitochondria, no. Ribosome chloroplast के अंदर होता है और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी होता है, दोनों में राइबोसोम होता है और दोनों में जो राइबोसोम है आप कह सकते हैं सेवेंटी एस टाइप का होता है।
Take part in protein synthesis, बिल्कुल राइबोसोम क्या करता है, प्रोटीन संश्लेषण के अंदर भाग लेता है। तो यहाँ पे आंसर जो है वो थर्ड ऑप्शन होगा। ये यहाँ पर क्या हो गया, is not correct regarding ribosome. 23, which organelle is not a part of the endomembrane system. तो याद करो यूकैरियोटिक सेल के अंदर कुछ ऐसे सेल ऑर्गेनल होते हैं जिनका फंक्शंस यूकैरियोटिक सेल में कुछ ऐसे ऑर्गेनली होते हैं जिनके फंक्शंस कोऑर्डिनेटेड होते हैं, आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं, आपस में जुड़े होते हैं, उन्हीं को बोलते हैं एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। ये होते हैं जैसे ER, Golgi body, lysosome and vacuole. ये ऐसे ऑर्गेनली है जिनके फंक्शंस आपस में कोऑर्डिनेटेड है, इन्हें कहते हैं एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। तो कौन सा पार्ट नहीं है, ईआर तो है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी है, लाइसोसोम भी है, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है। ये बच्चों एक बार सीबीएसई का जो मेन एग्जाम हुआ करता था कोई टाइम पर, उसके अंदर भी क्वेश्चन आया हुआ है। 24 की बात करें, cell recognition and adhesion are facilitated by components of plasma membrane, these components are generally. कोशिका की पहचान एवं आसंजन को प्लाज्मा झिल्ली के घटकों द्वारा आसान बनाया जाता है। और ये घटक जो है वो घटक प्राय कौन से है, देखिए जैसे मान लो कोई भी सेल मेम्ब्रेन होती है तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर आप कह सकते हैं इस तरीके से कंडीशन पाई जाती है, यू, ये तो लिपिड के मॉलिक्यूल्स हो गए, ये प्रोटीन, ये भी क्या हो गए, लिपिड के मॉलिक्यूल्स हो गए। अब फिर इसके बाद आप क्या देख सकते हो इसके अंदर, यू, ये यहां पे होते हैं कार्बोहाइड्रेट, ये मान लो यहां पर क्या है इस तरीके से कार्बोहाइड्रेट है, ये प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स हुआ करते हैं, एंड ये यहाँ पे क्या हो गए, कार्बोहाइड्रेट हो गए। तो देखो इस तरीके से ये जो कार्बोहाइड्रेट आप देख रहे हो, ये कार्बोहाइड्रेट और ये लिपिड, इसे कहते हैं glycolipid. Carbohydrate plus protein glycoprotein. तो ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन जो है ये सेल मेम्ब्रेन के अंदर बाहर की तरफ होते हैं, और एक सेल अपने ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड की हेल्प से दूसरी सेल को रिकॉग्नाइज करती है, उसको पहचानती है। जैसे मान लो किसी भी सेल की बात अपन करें तो सेल के बाहर जो ग्लाइकोप्रोटीन है, जो ग्लाइकोलिपिड है, अगर वो सामने वाले सेल के साथ मैच कर रहे हैं, इसका मतलब दोनों सेल एक ही ऑर्गेनिज्म की है। और अगर इसके ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड सामने वाले सेल के ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड के साथ मैच नहीं कर रहे, इसका मतलब वो सेल किसी डिफरेंट ऑर्गेनिज्म की है, किसी दूसरे जीव की है, वो एंटीजन है, इसके खिलाफ, इसके अगेंस्ट एंटीबॉडी जनरेट की जाए। तो अपन यहां पे कह सकते हैं protein molecules alone no, lipid no, both protein and lipid no, glycolipid and glycoprotein yes. तो यहां पे आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। ओके, आगे बात करें इसके बाद में, 25, a phospholipid molecule is amphipathic and produce two layers coming in contact with H2O, the head of phospholipid molecule. Phospholipid अणु के अंदर एम्फीपैथिक कंडीशन होती है और यह H2O के संपर्क में आने वाली दो परतों का निर्माण करता है। और ये जो फॉस्फोलिपिड का हेड है वो किस तरफ होता है, तो अपने भी बात की थी कि इस तरीके से बच्चों अगर आप कंडीशन देखो तो देखो फॉस्फोलिपिड का जो हेड है वो कहां पर होता है, बाहर की तरफ हुआ करता है। तो आंसर यहाँ पे क्या हो गया, at the outer surface, inner surface की तरफ नहीं होता। Embedded in protein molecule no. तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। 26 की बात अपन करें, lysosomes are vesicular structures formed by the process of packaging in the lysosome पुटकीय संरचना है जो में पैकेजिंग की प्रक्रिया द्वारा निर्मित होती है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि लाइसोसोम जो है ये लाइसोसोम एक मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर हुआ करती है। लाइसोसोम जो वो सिंगल मेम्ब्रेन से कवर होती है और होनी भी चाहिए ताकि लाइसोसोम के अंदर के जो एंजाइम है वो बाहर आ नहीं पाए, क्योंकि वो डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं। गोल्जी बॉडी, बिल्कुल जो बच्चों गोल्जी बॉडी में सिस्टर्नी हुआ करती है उस सिस्टर्नी के अंदर जो ट्रांस सरफेस होती है उसी ट्रांस सरफेस से बाहर निकलती है कौन, लाइसोसोम, पैकेजिंग मेथड के थ्रू। तो यहां पे अगर आप आंसर की बात करो तो आंसर यहां पे क्या आ गया, आंसर यहां पे आ गया फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, सॉरी आंसर यहां पे आ गया फर्स्ट ऑप्शन। तो 26 में आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। तो आंसर यहां पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट आगे बात करें question number 27, identify the parts labelled as A, B, C and D in the given ultrastructure of the plant cell and select the correct option. देखो बात अपन यहाँ पे करें तो इस तरीके से बच्चों देखो अपने पास में क्या है, ये अपने पास एक प्लांट सेल है और इस प्लांट सेल में जो भी लेबलिंग यहाँ पे की है इसको पहचानते अपन। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं किसके बारे में, ए के बारे में बात करते हैं। ए देखो बच्चों, ए यहाँ पर एक ऐसी स्ट्रक्चर है जो सबसे बाहर है और किसी भी प्लांट सेल में सबसे बाहर अगर हम स्ट्रक्चर को देखें तो वो स्ट्रक्चर यहाँ पे कौन सी होती है, सेल वॉल। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि क्या हो सकता है, सेल वॉल। बी की बात करें तो देखो बच्चों बी यहां पर आप कह सकते हो क्या है, ये यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट है। बी क्या हो गया, क्लोरोप्लास्ट। सी की बात मैं करूं तो सी देखो यहां पर क्या है, आप कह सकते हो इस तरीके से फाइब्रिलर स्ट्रक्चर है, तो क्या हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया। डी की बात मैं यहां पे करना चाहूं कि डी कौन है, तो देखो बच्चों डी यहां पर क्या है, सिस एंड ट्रांस शो हो रहे हैं, इसका मतलब गोल्जी बॉडी है। तो आंसर जो है वो कौन सा हो गया इसके अंदर, फोर्थ ऑप्शन हो गया 27 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 की बात अपन यहां पर कर लेते हैं।
Which of these is not a function of Golgi apparatus? निम्न में से कौन सा कार्य गोल्जी झिल्ली उपकरण का नहीं है? तो जैसे कि अपन जानते हैं, site of synthesis of glycoprotein and glycolipid, जैसे अपने पास इस तरीके से होती है सिस्टर्नी गोल्जी बॉडी की। तो गोल्जी बॉडी की अगर आप सिस्टर्नी की बात करो तो सिस्टर्नी में अपर सरफेस तो क्या होगी बच्चों, जो न्यूक्लियस की तरफ होती है सिस, और जो सेल मेम्ब्रेन की तरफ होती है उसे आप लोग क्या कहते हैं, ट्रांस। ये जो ट्रांस सरफेस हुआ करती है इसी से सबस्टांस को एग्जिट मिलता है। तो ये क्या करता है, ये जो अपने पास में गोल्जी बॉडी है ये ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड का फॉर्मेशन करता है। सिक्रेशन बिल्कुल ट्रांस सरफेस से सिक्रेशन होगा। मेम्ब्रेन ट्रांसफॉर्मेशन झिल्ली रूपांतरण बिल्कुल जो सेल मेम्ब्रेन हुआ करती है उस सेल मेम्ब्रेन के अंदर जो ग्लाइकोप्रोटीन है, जो ग्लाइकोलिपिड है, वो आता कहां से है, इस गोल्जी बॉडी के थ्रू सिक्रेट होता है। नेक्स्ट यहां पर है site of protein synthesis, protein संश्लेषण का स्थल। ये यहां पे गलत है क्योंकि प्रोटीन संश्लेषण का जो स्थल है वो तो कौन होता है, प्रोटीन संश्लेषण का जो स्थल है वो तो राइबोसोम होता है, वो तो आरईआर होती है, वो तो राइबोसोम होता है। यहां पर जो प्रोटीन सिंथेसिस की साइट है वो आप कह सकते हैं गोल्जी बॉडी नहीं है, वो ग्लाइकोप्रोटीन के सिंथेसिस की साइट है, वो ग्लाइकोप्रोटीन के निर्माण का स्थल है, न कि प्रोटीन के निर्माण का स्थल है। तो यहां पे आंसर बच्चों कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन की बात अपन इसमें करें, in which of the following part of mitochondria succinic dehydrogenase enzyme is located. देखो सक्सिनिक डीहाइड्रोजनेस एंजाइम जो है ये बच्चों क्रेब्स साइकिल का एक एंजाइम है। ऑलमोस्ट एंजाइम्स क्रेब्स साइकिल के माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में ही होते हैं, बस ये एक अकेला एंजाइम है जिसे मार्कर एंजाइम कहते हैं। और ये जो सक्सिनिक डीहाइड्रोजनेस एंजाइम है जिसे आप लोग मार्कर एंजाइम कहते हैं, ये एंजाइम जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन के अंदर होता है। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। 29 में करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से देखो बच्चों सारे क्वेश्चन जो अपन ले रहे हैं वो सारे क्वेश्चन क्या है, एनसीईआरटी Best है, थोड़ा सा आप इसको एंजॉय करें। ठीक है, देखें नेक्स्ट थर्टी नंबर क्वेश्चन की बात करें, यहां आपको मैचिंग करनी है। तो न्यूक्लियोलस, इसके बात अपन करें तो न्यूक्लियोलस क्या करता है, lipid store, photo respiration, transport of macromolecule, RNA synthesis. बिल्कुल न्यूक्लियोलस के थ्रू आरएनए का सिंथेसिस होता है और आरएनए भी कौन सा, आरआरएनए, उसका यहां पर सिंथेसिस होता है।
स्फिरोसोम, स्फिरोसोम जो है वो आप कह सकते हैं, अ, बेसिकली क्या करता है, लिपिड को स्टोर करता है, एक टाइप की माइक्रोबॉडी होती है। पेरोक्सिसोम, पेरोक्सिसोम क्या करता है, फोटो रेस्पिरेशन करता है। प्लाज्मोडेस्मेटा क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल करते हैं, जो सेल वॉल के अंदर पोर हुआ करते हैं। जैसे अपने पास में ये क्या हो गई सेल वॉल, और सेल वॉल के अंदर इस तरीके से जो पोर हुआ करते हैं, इन पोर को हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा। इसका फंक्शन क्या है, ट्रांसपोर्ट करना है। तो आंसर यहाँ पे हो गया ए का तो कौन सा हो जाएगा 4, तो यहाँ सेकंड ऑप्शन में नहीं हो सकता, फोर्थ ऑप्शन में नहीं हो सकता। स्पिरोसोम करता है लिपिड का स्टोरेशन, पेरोक्सिसोम क्या करता है फोटो रेस्पिरेशन, एंड जो आप है प्लाज्मोडेस्मेटा वो क्या करता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल। तो बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की। Match the cell organelle given in column first with cellular process in column second and select the correct option from the codes given below. तो यहाँ पे बिल्कुल अपन मैचिंग करेंगे। लाइसोसोम, लाइसोसोम के अंदर होते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, डाइजेस्टिव एंजाइम हुआ करते हैं। Ribosome is protein factory, ribosome का फंक्शन क्या है, प्रोटीन का फॉर्मेशन करना है। एसईआर जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो एसईआर ग्लाइकोजन का, वो एसईआर लिपिड का, वो एसईआर स्टेरॉइड का फॉर्मेशन करती है। Centriole formation of spindle fibre, बिल्कुल सेल डिवीजन में जो सेंट्रोसोम होता है वो सेंट्रोसोम क्या करता है, हेल्प करता है, वो स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पे अगर अपन मैचिंग देखें तो ए में क्या हो गया 2, और देखो बच्चों ए में तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन में है, बी में क्या हो गया फर्स्ट, सी में क्या हो जाएगा अपने सामने थर्ड, और डी में क्या हो गया फोर। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया 31 में। आगे देखें next question number 32, match column first with column 2 and select the correct option from the codes given below. बिल्कुल बच्चों मैचिंग अपन करते हैं इसके अंदर। आरईआर, आरईआर का फंक्शन क्या है, आरईआर का फंक्शन है RER, SER, Golgi body, lysosome. Intracellular and extracellular digestion, digestion की बात अगर आप यहां पे करो तो लाइसोसोम का फंक्शन क्या होता है, डाइजेशन करना है। लिपिड का फॉर्मेशन कौन करेगा, लिपिड का फॉर्मेशन करता है SER. Protein synthesis and secretion, तो प्रोटीन के सिंथेसिस की बात करें, सिक्रेशन की बात करें तो प्रोटीन कहां से आता है, आरईआर से आता है। Moves material out of the cell, तो सेल के बाहर मटेरियल को भेजना, ये फंक्शन किसका होता है, गोल्जी बॉडी का होता है। गोल्जी बॉडी सिक्रेशन करती है। Then अगर मैचिंग की बात अपन करें तो ए में कौन सा हो गया थर्ड, ए में थर्ड, बी में हो गया टू, सी में हो गया फोर्थ और डी में रिलेटेड कौन है? वन। तो आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? आंसर यहाँ पे हो गया first option. 33, read the given statements and select the correct option. नीचे दिए गए कथनों को पढ़े और सही विकल्प का चुनाव करें। Statement first, chloroplast and mitochondria are semi autonomous bodies. Chloroplast तथा माइटोकॉन्ड्रिया अर्ध स्वायत्त पिंड है, बिल्कुल सही है। Chloroplast and mitochondria have their own DNA and protein synthesis machinery, बिल्कुल। बच्चों अगर आप कंडीशन देखें इसमें सेमी ऑटोनोमस का मतलब क्या है, जैसे एक तो अपने पास हुआ करता है ऑटोनोमस और एक होता है सेमी ऑटोनोमस। ऑटोनोमस का मतलब यह है जो प्रोटीन का फॉर्मेशन खुद कर सकता है, अपनी प्रोटीन की जो रिक्वायरमेंट है उसे खुद फुलफिल करता है। सेमी ऑटोनोमस का मतलब यह है कि वो प्रोटीन का फॉर्मेशन खुद कर सकता है, लेकिन कुछ प्रोटीन के लिए वो न्यूक्लियस पर डिपेंडेंट होता है। कुछ प्रोटीन कहां से आता है? न्यूक्लियस से आता है। तो अपन कह सकते हैं कि भाई जो क्लोरोप्लास्ट है और जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेली है। क्यों है? क्योंकि वो खुद प्रोटीन का फॉर्मेशन कर सकते हैं, उनमें डीएनए है जहां पे इंफॉर्मेशन स्टोर होती है जिससे प्रोटीन का फॉर्मेशन हो सकता है। तो यहां पे हम कह सकते हैं both statement first and second are correct and statement second is the correct explanation of statement first. तो आंसर बच्चों कौन सा हो गया यहाँ पर? आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 34 की। Lysosome are the reservoirs store house of lysosomes, इसके रिजर्वर्स है, भंडारगृह है। तो लाइसोसोम में होते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, और लाइसोसोम के अंदर जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होते हैं वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम डाइजेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, वो पाचन के लिए क्या है, जिम्मेदार है। तो आंसर यहां पे हो गया first option digestive enzyme. 35, cells which are secretory in function have abundant. स्रावण का कार्य करने वाली कोशिकाओं में बहुतायत में पाए जाते हैं। अब कोई भी मान लो सेल अगर सिक्रेशन कर रही है तो सिक्रेशन अगर कोई सेल करे तो आप कह सकते हैं उसके अंदर सिक्रेशन फंक्शन किसका होगा? लाइसोसोम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, डिक्टियोसोम। बिल्कुल गोल्जी बॉडी को आप क्या कह सकते हैं? डिक्टियोसोम भी कह सकते हैं। तो डिक्टियोसोम का फंक्शन क्या हो गया? सिक्रेशन करना हो गया। ऑस्टियोसोम्स ये बच्चों यहाँ पे है नहीं, तो आंसर कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। 36 की बात करें, Ribosome of the eukaryotic cytoplasm. तो यूकैरियोटिक सेल का जो साइटोप्लाज्म है उसमें राइबोसोम कैसा होगा? 80S। क्लोरोप्लास्ट में कैसा होगा? 70S। और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी कैसा होगा? 70S। तो आंसर आप कह सकते हैं यहां पर हो गया 80, 70, 70। आंसर यहां पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। Okay, next question number 37, read the given statement. दिए गए कथनों को पढ़े। बिल्कुल जैसे कि अपन यहां देख लेते हैं, Flat membranous sacs in stroma of chloroplast. Chloroplast में जो स्ट्रोमा होता है उस स्ट्रोमा के अंदर जो आप कह सकते हैं ढेरी, जो स्टैक्स यहाँ पे हुआ करती है, ठीक है, वो किसकी होती है? थाइलेकोइड की होती है। तो अपन यहाँ पे कह सकते हैं ये फर्स्ट जो है वो किसको शो करता है? थाइलेकोइड को शो करता है। इनफोल्डिंग इन माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर आउटर मेम्ब्रेन होती है, उसके बाद जो इनर मेम्ब्रेन है उस इनर मेम्ब्रेन में जो इनफोल्डिंग है उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्रिस्टी कहते हैं। Disc shape sac in Golgi apparatus, Golgi body में जो मेन स्ट्रक्चर होती है उसे हम लोग कहते हैं सिस्टर्नी, जो कि आप कह सकते हैं सेक लाइक स्ट्रक्चर होती है। तो ये बच्चों यहाँ पे क्या आ गई? सिस्टर्नी आ गई। तो क्रिस्टी यहाँ पर कौन सी है? क्रिस्टी यहाँ पे हो गई इनफोल्डिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, तो टू है। सिस्टर्नी कौन सी है? सिस्टर्नी होगी गोल्जी बॉडी के अंदर, तो थर्ड आ गया। और थाइलेकोइड कहां पर होता है? क्लोरोप्लास्ट में, तो क्या आ गया इसके अंदर? फर्स्ट आ गया। Then answer is third option. Okay, next आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 38 की। Arrangement of microtubule in a flagella and a centriole is respectively. एक कशाभिका एवं तारक केंद्र में सूक्ष्म नलिकाओं का विन्यास क्या होता है? अगर मैं सीलिया एंड फ्लैजिला की बात करना चाहूं, अगर हम किसी सीलिया की बात करें, किसी फ्लैजिला की बात करें, तो सीलिया फ्लैजिला में कौन सा होता है? नाइन प्लस टू कंडीशन होती है, जिसमें नाइन तो क्या होते हैं? डबलेट, और टू क्या होते हैं? सिंगलेट। इसके अलावा अगर मैं किसी सेंट्रियोल की बात करूं तो सेंट्रियोल के अंदर क्या होता है? सेंट्रियोल में नाइन प्लस जीरो कंडीशन होती है, जिसमें नाइन तो क्या होता है? ट्रिपलेट, और बीच में कोई माइक्रोट्यूबुल नहीं होती। तो यहाँ पर जो आंसर है वो आपका आ गया nine plus zero, nine plus two and nine plus zero. Answer यहाँ पे कौन सा है? थर्टी एट नंबर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, आगे देखिए इसके बाद में next thirty nine, the chromosome in which centromere lie slightly away from the middle of chromosome. ऐसा गुणसूत्र जिसमें सेंट्रोमियर गुणसूत्र के मध्य से थोड़ा दूर होता है, बिल्कुल अपन कह सकते हैं जैसे अगर मान लो ये अपने पास में क्रोमोसोम है, अगर बिल्कुल बीच में सेंट्रोमियर होता तो उसे कहते हैं मेटासेंट्रिक, थोड़ा सा बीच से दूर होता तब उसको बोलते हैं सब मेटासेंट्रिक, किनारे पर होता एज पर उसे कहते हैं टिलोसेंट्रिक, और नियर एज किनारे के पास होता तब उसे आप क्या कह सकते थे, उससे हम कह सकते थे एक्रोसेंट्रिक। तो यहां पर पूछा है कि मिडिल से थोड़ा सा क्या है, अवे है, इस तरीके से कंडीशन है यू। तो देखो बीच में नहीं है, थोड़ा सा दूर है, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहेंगे, सब मेटासेंट्रिक कहेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात कर लेते हैं।
There are the densely stained reticular structures present near the nucleus consisting of many flat disc shaped cisternae 0.5 to 1.0 micrometer diameter. These are, ये केंद्रक के निकट उपस्थित सघन रंजित जालनुमा संरचना होती है जिसमें अनेक चपटी डिस्क नुमा 0.5 से 1 माइक्रोमीटर व्यास वाली सिस्टर्नी होती है। क्या होती है? तो देखो बच्चों, यहाँ पे इस तरीके से कह सकते हो कि न्यूक्लियस के पास है, न्यूक्लियस के पास है और उसका डायमीटर ये है, तो आप कह सकते हैं वो कौन सा हो गया, वो यहाँ पे हो गया गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी में सिस्टर्नी होती है। हालांकि बच्चों सिस्टर्नी जो है वो तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर भी होती है, परंतु उसमें ये वाली कंडीशन नहीं होती है कि वो न्यूक्लियस के अराउंड होती है, ठीक है। इसका जो डायमीटर है वो इस तरीके से किसमें होता है, सिर्फ गोल्जी बॉडी के अंदर ही होता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया 40 के अंदर फोर्थ ऑप्शन, कौन सा, गोल्जी बॉडी। नेक्स्ट आके बात करें 41 की बात करेंगे। The best material for the study of structure of cell membrane is, कोशिका झिल्ली की संरचना के अध्ययन के लिए सर्वोत्तम पदार्थ कौन सा है? वो अपने पास में है आरबीसी ऑफ ह्यूमन। बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है कि एनसीईआरटी में हम लोग जब सेल मेम्ब्रेन पढ़ते हैं तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर जो आरबीसी की सेल होती है, जो आरबीसी की सेल मेम्ब्रेन है, हम उसी की स्टडी करते हैं, क्योंकि आरबीसी की जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो आप कह सकते हैं किसी भी ईआर से कनेक्ट नहीं होती है। आरबीसी अंदर से होलो होती है, आरबीसी अंदर से खोखली होती है, ताकि उसमें मैक्सिमम हीमोग्लोबिन भरा जा सके, और उसकी सेल मेम्ब्रेन किसी और से अटैच नहीं होती है, वो फ्री होती है, तो उसकी स्टडी करना काफी इजी होता है। इसलिए अपन कह सकते हैं कि एनसीईआरटी में जो भी आपको फिगर दे रखे हैं वो सारे किसके दे रखे हैं, आरबीसी के दे रखे हैं। तो यहां पे हो गया RBC of human. 42। Next question, the most abundant lipid in the cell membrane is, कोशिका झिल्ली में सर्वाधिक प्रचुर लिपिड कौन सा होता है? तो कोशिका झिल्ली में सबसे ज्यादा जो लिपिड है वो होता है फोस्फोलिपिड। तो कौन सा आंसर यहाँ पे हो गया, फोर्थ ऑप्शन, एनसीईआरटी की लाइन है। 43, select the incorrect statement regarding the plasma membrane. Plasma झिल्ली के संबंध में गलत कथन का चुनाव करें, बिल्कुल करेंगे। Ratio of protein and lipid varies considerably in different type of cell. बिल्कुल बच्चों, अलग-अलग सेल के अंदर जो सेल मेम्ब्रेन है उसमें प्रोटीन का एंड लिपिड का जो रेशियो है वो काफी डिफरेंट डिफरेंट हुआ करता है। आगे देखिए, 52% protein and 40% lipid constitute in the membrane of human RBC. बिल्कुल मानव की जो आरबीसी है उसमें 52% क्या होता है प्रोटीन और 40% उसमें क्या होगा lipid.
अरेंजमेंट ऑफ प्रोटीन मतलब P and lipid L is L P P L, no it is P L L P. पहले क्या होता है प्रोटीन, उसके बाद में क्या होगा लिपिड, उसके बाद में क्या होगा लिपिड, उसके बाद में क्या होता है प्रोटीन। तो ये देखो बच्चों यहाँ पे क्या हो गया, ये यहाँ पे थर्ड ऑप्शन में एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, आपको इस क्वेश्चन के अंदर रॉन्ग जो है वो ही तो पूछा गया था, तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। Head of phospholipid is hydrophilic, बिल्कुल जो, अ, हाइड्रोफिलिक हेड है वो किसमें होता है, फॉस्फोलिपिड में होता है। नेक्स्ट 44 नंबर क्वेश्चन की बात करें, the molecules of the membrane that regulate its permeability are the, झिल्ली में स्थित अणु जो इसकी पारगम्यता को नियमित करते हैं। देखो सेल मेम्ब्रेन की जो परमिएबिलिटी होती है कि सेल मेम्ब्रेन कितनी ज्यादा परमिएबल है, वो मेनली डिपेंड किस पे करता है, आप कह सकते हैं इसमें कार्बोहाइड्रेट नो, फॉस्फोलिपिड बिल्कुल सही है, ओलिगोसेकेराइड या वाटर। तो अपन कह सकते हैं कि जो फॉस्फोलिपिड होता है उस पर डिपेंड करती है। जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा बायोटेक्नोलॉजी के अंदर भी, अगर हम टेम्परेचर को हाई करते हैं तो फॉस्फोलिपिड क्या होता है, दूर दूर हो जाते हैं, जिससे परमेबिलिटी बढ़ जाती है। अगर टेम्परेचर कम कर देते हैं तो फॉस्फोलिपिड पास पास में आ जाते हैं, जिससे परमेबिलिटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट 45 की बात करें, the latest model of cell membrane, cell membrane में जो लेटेस्ट मॉडल है उसका नाम क्या है, वो है fluid mosaic model. Unit membrane model जो है इसको रॉबर्टसन वगैरह ने दिया था, बट ये थोड़ा सा प्रिमिटिव है। डेनियली एंड डेवसन इन्होंने लाइपोडिल मॉडल दिया था, रॉबर्टसन मॉडल इन्होंने यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल दिया था। तो यहाँ पे जो लेटेस्ट मॉडल है वो कौन सा है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है, जो काफी मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल यहाँ पे है। Next 46, cell membrane is selectively permeable, this mean that is, कोशिका झिल्ली की चयनात्मक पारगम्यता होती है, इसका अर्थ यह है। भाई ये बच्चों सेलेक्टिवली परमिएबल है, और कोई भी चीज अगर परमिएबल है और वो सेलेक्टेबल है तो सेलेक्टेबल परमिएबल का मतलब ये हुआ कि वो चीजों को सेलेक्ट करती है और उसके बाद में उसको पास होने देती है। Allow all material to pass, no. Allow only water to pass, no. Allow only certain material to pass through, बिल्कुल सही है। Allow only ion to pass through, no. तो पर कह सकते हैं कि जो भी मैटर सेलेक्टेबल होता है, चाहे वो वाटर ही क्यों ना हो, कोई भी स्ट्रक्चर, कोई भी मॉलिक्यूल अगर सेलेक्टेबल है वो, तो उसी को पास कराती है। आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। 47 की बात करें, If you remove the cell wall from a plant cell and place it into a drop of water, यदि आप एक पादप कोशिका से कोशिका भित्ति को निकालकर इसे जल की एक बूंद में रखते हैं तो क्या होगा? जैसे बच्चों अपने पास में प्लांट सेल है और प्लांट की सेल को आपने वाटर की ड्रॉप में रख दिया तो वाटर जो है वो कहाँ जाएगा? प्लांट सेल के अंदर जाएगा और सेल क्या होती है? इनलार्ज होती है। तो cell would not begin to grow, नहीं, सेल में ग्रोथ होगी। सेल वुड श्रिंक, क्या सेल सिकुड़ जाती है? नहीं। जब वाटर जो है, जब पानी सेल के अंदर आएगा तो पानी के अंदर आने से सेल जो होती है वो स्वेल होगी, फूलेगी, न कि श्रिंक होगी, न कि सिकुड़ेगी। The cell would burst, बिल्कुल अपन कह सकते हैं यहाँ पर कि जो सेल है वो क्या हो जाएगी, पहले साइज उसकी इंक्रीज होगी, उसके बाद वो ब्रस्ट हो जाएगी। नथिंग वुड हैपन, कुछ नहीं होगा। तो अपन यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, the cell would burst. जब बच्चों प्लांट सेल है और उसमें सेल वॉल ही नहीं है तो सेल वॉल जो है वो सेल को फटने से बचाती है, सेल को ब्रस्ट होने से प्रोटेक्ट करती है। तो इन दिस कंडीशन अगर आप सेल वॉल को रिमूव कर देते हो तो वाटर जैसे ही सेल के अंदर जाएगा तो सेल पहले स्वेल होगी, उसके बाद वो ब्रस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो वो कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन होगा। ओके, नेक्स्ट 48 की बात करें, A cell which is very active in the synthesis and secretion of protein would be expected to have. अगर कोई भी कोशिका जो है उसमें प्रोटीन के संश्लेषण और स्रावण में काफी सक्रिय है, मतलब काफी ज्यादा उसके अंदर प्रोटीन बन रहा है, तो अगर सेल के अंदर प्रोटीन काफी ज्यादा बन रहा है और फिर उसका सिक्रेशन भी हो रहा है तो उसमें क्या ज्यादा होगा? प्रोटीन का फॉर्मेशन किससे होता है? राइबोसोम से होता है, जो आरईआर के ऊपर अवेलेबल भी रह सकते हैं। तो अपन कह सकते हैं equal amount of RER and SER, no. More SER than RER, no. बिल्कुल more RER than SER। RER अगर ज्यादा है तभी तो सिंथेसिस किसका होगा? प्रोटीन का होगा, तभी उसका सिक्रेशन होगा। More Golgi body and no ER, no ER के आने से बच्चों ऑप्शन क्या हो गया? रोंग हो गया। देन अपन कह सकते हैं कि अगर कोई भी सेल सिक्रीट कर रही है किसको, किसी प्रोटीन को, तो उसमें आरईआर के जो नंबर वो काफी ज्यादा होंगे। इसके बाद नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 49 की, Which of the following is correct for the origin of lysosome? Lysosome की उत्पत्ति के लिए निम्न में से कौन सा सही है? देखिए अगर आप लाइसोसोम के ओरिजिन की बात करें तो सबसे पहले क्या होती है, ईआर। ईआर का मतलब होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। उससे फॉर्मेशन किसका होता है, गोल्जी बॉडी का। और गोल्जी बॉडी की जो ट्रांस सरफेस है उससे फॉर्मेशन किसका होता है, लाइसोसोम का। ठीक है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर वो कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। न्यूक्लियस से गोल्जी बॉडी नहीं बनती है, न्यूक्लियस से ईआर बनती है, फिर ईआर से क्या बनती है, गोल्जी बॉडी। तो यहाँ जो करेक्ट सीक्वेंस है बच्चों कौन सी हो गई, फर्स्ट ऑप्शन हो गई। क्वेश्चन नंबर 50 की बात कर लेते हैं। Which of the following statement is incorrect? निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है। देखिए, mitochondria unless specifically stained are not easily visible under the microscope. Mitochondria को जब तक विशेष रूप से रंजित नहीं किया जाए सूक्ष्मदर्शी के द्वारा आसानी से दिखाई नहीं दे सकते। बिल्कुल, क्योंकि जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसका बच्चों रिफ्लेक्शन पॉइंट जो है, जैसे ही लाइट माइटोकॉन्ड्रिया पर जाती है तो वो काफी ज्यादा वापस रिफ्लेक्ट नहीं हो पाती, इसलिए वो हमारी माइक्रोस्कोप के थ्रू हमारी आंखों में नहीं आ पाती, तो हम उसको स्टेन कर देते हैं। स्टेन करने से क्या होता है, उसका रिफ्लेक्शन बढ़ जाता है, जिससे आपको वो क्लियर दिखाई देता है। Physiological activity of the cells determine the number of mitochondria per cell. बिल्कुल, कोशिका की भौतिक क्रियाएं प्रति कोशिका माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या का निर्धारण करती है। भाई किसी भी सेल में जितनी ज्यादा एक्टिविटी हो रही है इसका मतलब उसमें उतनी ही ज्यादा एनर्जी है, उसमें उतने ही ज्यादा क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है। Mitochondria a power house of cells has DNA, RNA, ribosomes and enzymes, so it can survive outside the cell. Mitochondria के पावर के पावर हाउस होने से, डीएनए, आरएनए, राइबोसोम्स व एंजाइम की उपस्थिति होने से यह कोशिका के बाहर जीवित रह सकता है। नहीं, ये गलत स्टेटमेंट है। एक सेल से कम ऐसा कुछ नहीं हो सकता, कम से कम एक सेल, एक सेल से छोटा ऐसा कुछ नहीं हो सकता जो बाहर इंडिपेंडेंटली स्वतंत्र रूप से क्या रहे, अस्तित्व में रहे, एग्जिस्ट रहे। तो माइटोकॉन्ड्रिया सेल के बाहर डिपेंड, सेल के बाहर फ्री नहीं रह सकता। Mitochondria increase their number by division. Mitochondria अपनी संख्या विभाजन द्वारा बढ़ाता है, बिल्कुल सही बात है, माइटोकॉन्ड्रिया में फिजन होता है। तो आंसर यहाँ पे जो है इनकरेक्ट आपको पूछा है, कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51 की बात करें, Which of the following represents the features of lysosome? निम्न में से कौन सा विकल्प लाइसोसोम के विशेष गुणों को प्रदर्शित करता है? A lower pH than the cytoplasm. बिल्कुल भाई, लाइसोसोम के अंदर एसिडिक मीडियम होता है, इसका मतलब लाइसोसोम की पीएच कम होती है। ठीक है, साइटोप्लाज्म के कंपैरिजन में लाइसोसोम की पीएच क्या होती है, कम होती है।
रिड्यूस्ड हाइड्रोलाइसिस एक्टिविटी, संदमित हाइड्रोलेज सक्रियता नहीं, ये यहाँ पे बच्चों क्या हो गया, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। Double membrane envelope no, lysosome के अंदर सिंगल मेम्ब्रेन सिस्टम होता है। ऑल ऑफ this, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया 51 में, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल क्या हो गया, करेक्ट हो गया। नेक्स्ट 52 की बात करें, which of the following is the correct match, निम्न में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है। एमाइलोप्लास्ट स्टोर कार्बोहाइड्रेट, बिल्कुल सही है। अरे बच्चों एमाइलो, एमाइलो का मतलब क्या होता है, यहाँ पर याद करो एमाइलेज एंजाइम, एमाइलेज का मतलब ही किससे होता है, स्टार्च से होता है, मतलब ही किससे होता है, कार्बोहाइड्रेट से होता है। इलियोप्लास्ट स्टोर करता है फैट को, ऑयल को। एलिरोप्लास्ट किससे करता है, प्रोटीन को करता है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, आंसर यहाँ पे हो गया fourth option. Next 53 number question की बात अपन करें, which group of organelle is involved in synthesis of substance needed by cell? कोशिकांगों का कौन सा समूह कोशिका के लिए आवश्यक पदार्थों के संश्लेषण से संबंधित है? तो सिंथेसिस कौन करता है, लाइसोसोम डाइजेशन करता है, वैक्यूल स्टोर करती है, सिंथेसिस नहीं करती, राइबोसोम सिंथेसिस करता है प्रोटीन का, वैक्यूल नहीं करती, आरईआर प्रोटीन का करता है, एसईआर लिपिड का करता है, राइबोसोम प्रोटीन का, आरईआर प्रोटीन का, एसईआर प्रोटीन का, आरईआर प्रोटीन का, लाइसोसोम नहीं करता, वैक्यूल नहीं करता। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। तो इस तरीके से मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा कि ऐसे क्वेश्चंस जो है इनमें आपको सिंथेसिस की बात पूछी है कि कौन से सबस्टांस सिंथेसिस करते हैं, तो इसका जो भी फंक्शन है आप उस अप्रोच से इस क्वेश्चन को सही कर सकते हैं। Next question number 54, correct sequence of layers of bacterial cell envelope from outside to inside, outward to inward. जीवाणु कोशिका के लिए कोशिकीय आवरणों का बाहर से अंदर की ओर सही क्रम क्या है? तो किसी भी बैक्टीरिया सेल में सबसे बाहर क्या होता है, ग्लाइकोकैलिक्स, उसके बाद में क्या होता है सेल वॉल, उसके बाद में क्या होता है सेल मेम्ब्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं 55, in plant cell vacuole occupy how many percent of the volume of the cell? पादप कोशिका में रसधानी कोशिका के आयतन का कितना परसेंट भाग घेरती है? तो बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है, 90% के लगभग, थोड़ा सा 90% से ज्यादा मान सकते हैं आप, 90% के अराउंड जो वॉल्यूम है वो सेल के अंदर जो सेप वैक्यूल है वो कवर करती है। तो यहां पे आंसर कौन सा हो गया, 90%। नेक्स्ट 56 क्वेश्चन, Continuity of cytoplasm from cell to cell is the maintained through cytoplasmic connection in plants is called. पादप कोशिकाओं में कोशिका से कोशिका के मध्य कोशिका द्रव्य की निरंतरता को बनाए रखने वाला कोशिका द्रव्य संपर्क सूत्र क्या कहलाता है? जैसे इस तरीके से डियर स्टूडेंट्स कंडीशन है, ये आपके पास प्लांट सेल होती है, ठीक है। अब होता यहाँ पर क्या है कि प्लांट की जो सेल हुआ करती है, अगर वो नेबरिंग सेल्स है तो एक सेल से दूसरे सेल के बीच में क्या होगा, एक सेल से दूसरे सेल के बीच का जो ये कनेक्शन आप देख रहे हो जिसके थ्रू साइटोप्लाज्म क्या होता है, एक्सचेंज होता रहता है, इनको आप लोग क्या कहते हो, साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन कहते हैं। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा कहते हैं। Next question number 57, cell organelle which contain DNA is, ऐसा कौन सा ऑर्गेनल है, कोशिकांग है जिसमें डीएनए होता है? तो पेरोक्सिसोम में डीएनए नहीं होता, राइबोसोम में आरएनए होता है, डीएनए नहीं होता, माइटोकॉन्ड्रिया इसमें डीएनए है, गोल्जी बॉडी में डीएनए नहीं है। तो आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। Is the single membrane bound organelle, एकल झिल्लीबद्ध कोशिकांग है, spherosome, lysosome, glyoxysome, all of these. तो देखो स्फीरोसोम एंड ग्लायोक्सीसोम दोनों माइक्रोबॉडी है और माइक्रोबॉडी जो है वो सिंगल मेम्ब्रेन से ही कवर होती है, लाइसोसोम भी सिंगल मेम्ब्रेन से कवर है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा all of these. Question number 59 देख लेते हैं। Non membrane bound structure is, किसमें मेम्ब्रेन जो है वो एब्सेंट होती है? तो राइबोसोम में कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, सेंट्रियोल में कोई मेम्ब्रेन नहीं होता, न्यूक्लियोलस में कोई मेम्ब्रेन नहीं है। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन। ये देखो बच्चों यहाँ पे राइबोसोम तो एक ऑर्गेनली है, सेंट्रियोल कोई ऑर्गेनली नहीं है, एक स्ट्रक्चर है जो सेंट्रोसोम के अंदर है, एक ऑर्गन के अंदर है, ये सब ऑर्गेनली आप कह सकते हैं। न्यूक्लियोलस भी क्या हो गया, ये भी एक सब ऑर्गेनली है, ठीक है, ऑर्गेनल के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60 की बात करें, extra nuclear inheritance is due to the presence of genes is. Extra nuclear inheritance बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये काफी अप्रोचेबल क्वेश्चन है। न्यूक्लियस के बाहर इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस के लिए कौन जिम्मेदार होता है, डीएनए। तो न्यूक्लियस के बाहर डीएनए किसमें होता है, तो न्यूक्लियस के बाहर डीएनए किसमें होता है, एक तो होता है माइटोकॉन्ड्रिया में और एक किसमें होता है, क्लोरोप्लास्ट में। तो आंसर हो गया इसका फर्स्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 61 की बात अपन करें, bright colour of petal is due to presence of, किसकी उपस्थिति के कारण पुष्पों के दलों में चमकीला कलर होता है? तो अपने को पता है कि जो क्रोमोप्लास्ट होता है वो क्रोमोप्लास्ट कलरफुल होता है, क्रोमोप्लास्ट कलर प्रोवाइड करता है। क्रोमोप्लास्ट से ग्रीन कलर प्रोड्यूस नहीं होता, बाकी जो कलर है वो क्रोमोप्लास्ट से आते हैं। तो आप कह सकते हैं कि जो क्रोमोप्लास्ट है ठीक है, उसके कारण क्या होता है, कलर इसका काफी ब्राइटफुल होता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, 61 में क्या आ गया यहाँ पे, थर्ड ऑप्शन आ गया। 62 नंबर क्वेश्चन की बात करें, Cell organelle responsible for autolysis. Autolysis का मतलब होता है खुद का ही डाइजेशन कर लेना। अब देखो डाइजेशन हो रहा है तो डाइजेशन के लिए सेल में कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, लाइसोसोम। Then answer यहाँ पे कौन सा हो गया, लाइसोसोम हो गया। 63 नंबर क्वेश्चन की बात करें, are granular structures first observed under electron microscope and dense particles by. भाई एक ग्रेनुलर स्ट्रक्चर है, याद करो राइबोसोम स्मॉलेस्ट ऑर्गेनल होता है। राइबोसोम इतना स्मॉल होता है कि वो ग्रेन्युल की तरह दिखाई देता है, और उसकी डिस्कवरी किसने की थी, जॉर्ज पेलाडे जो है उसने इसकी डिस्कवरी की थी। तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन। 64 की बात करें, ribosomes are composed of, ribosome किससे बने होते हैं, तो राइबोसोम का फॉर्मेशन किससे होता है, जैसे मान लो राइबोसोम इस तरीके से है, इस राइबोसोम के अंदर टू कंपोनेंट होते हैं, एक तो आरएनए और एक राइबोसोम में क्या होता है, प्रोटीन। आरएनए कौन सा है, आरआरएनए, प्रोटीन कौन सा है, राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन। ये अपने सामने कंडीशन है, राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन। तो क्या हो गया, RNA only no, protein only no, RNA and protein yes, RNA protein and DNA no, DNA कभी राइबोसोम में नहीं होता। तो आंसर कौन सा हो गया इसका, थर्ड ऑप्शन हो गया। 65 की बात करें, packaging of substance for export from the cell occurs in the, कोशिका से निर्यात के लिए पदार्थों का जो संवेष्टन है, पैकेजिंग, वो पैकेजिंग किसमें होती है, तो पैकेजिंग के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, एसईआर, लाइसोसोम, न्यूक्लियोलस या Golgi body. Golgi body responsible है किसके लिए, पैकेजिंग के लिए। गोल्जी बॉडी के बच्चों मेनली तीन फंक्शन होते हैं, एक तो ट्रांसफॉर्मेशन, इसके अलावा पैकेजिंग एंड सिक्रेशन। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है कि जो ईआर से प्रोटीन आती है, जो ईआर से लिपिड आती है, उसको चेंज करना ग्लाइकोप्रोटीन के अंदर एंड ग्लाइकोलिपिड के अंदर, that is the function of Golgi body. Packaging करती है उसको वेसिकल के फॉर्म में और उसको सिक्रेट करती है कहां से, ट्रांसफॉर्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66 की बात अपन करें, is directly connected to the outer nuclear membrane. जो न्यूक्लियस की आउटर मेम्ब्रेन है उस न्यूक्लियस की आउटर मेम्ब्रेन से कौन कनेक्ट होगा, देखें इस तरीके से कंडीशन होती है। ये सेल, ये सेल में क्या होता है, न्यूक्लियस, और देखो न्यूक्लियस की जो आउटर मेम्ब्रेन है उस आउटर मेम्ब्रेन से कौन कनेक्ट है, उससे कनेक्ट कौन है, ईआर। तो ER is connected through outer nuclear membrane. Answer यहां पे हो गया ईआर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67 की बात करें, Which of, which one of following is not a microbody? कौन सी माइक्रोबॉडी नहीं है? ग्लाइऑक्सीसोम माइक्रोबॉडी है, पेरोक्सिसोम माइक्रोबॉडी है, स्पिरोसोम भी माइक्रोबॉडी है, लाइसोसोम जो है वो कोई माइक्रोबॉडी नहीं है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? Fourth option. Which of the following features is common to prokaryotic and all eukaryotes? Prokaryotic and eukaryotic में कौन सेम है? तो बिल्कुल देखते हैं। क्रोमेटिन मटेरियल एब्सेंट, देखो क्रोमेटिन मटेरियल का मतलब होता है डीएनए वगैरह, डीएनए आरएनए। तो डीएनए आरएनए जो कि क्रोमेटिन मटेरियल है ये दोनों के अंदर आप कह सकते हैं होते हैं, तो कोई सेम कैरेक्टर नहीं है। Cell wall present, cell wall present की बात अपन करें तो सेल वॉल जो है वो अपन कह सकते हैं कि भाई, अ, जो सेल वॉल है वो, अ, जो प्रोकैरियोटिक है उसमें तो है ही है, और जो ऑल यूकैरियोटिक की बात करें तो सारे यूकैरियोटिक में सेल वॉल नहीं होती है। जैसे कि आप कह सकते हैं कि एनिमल्स में सेल वॉल नहीं हुआ करती है। सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट, बिल्कुल सेल मेम्ब्रेन तो हर सेल में होती है, चाहे तो प्रोकैरियोटिक हो चाहे यूकैरियोटिक हो। Membrane bound sub cellular organelles are present, ये सिर्फ किसमें होता है? यूकैरियोटिक में, प्रोकैरियोटिक में नहीं होता। आपको पूछा यहाँ पर कॉमन है तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69 की बात करें, Which of the following statement is not true for the cell membrane? Cell membrane के लिए क्या ट्रू नहीं है? It is present in both plant and animal cell. Lipids are present in the form of bilayer. Protein may be peripheral or integral in it. Carbohydrates are never found in it. पादप और जंतु दोनों कोशिकाओं में है, बिल्कुल। सेल मेम्ब्रेन तो पादप जंतु क्या, वो तो प्रोकैरियोटिक के अंदर भी होती है, बिल्कुल। वसा द्विपरत के रूप में व्यवस्थित, जो लिपिड है, लिपिड इस तरीके से बाइलेयर के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इसे बाइलेयर भी कह सकते हैं या बाइमोलिकुलर फॉर्म भी कह सकते हैं। प्रोटीन्स पेरिफेरल भी हो सकते हैं, बिल्कुल। ये पेरिफेरल हो गया, ये पेरिफेरल हो गया, ये क्या हो गया, इंटीग्रल हो गया। कार्बोहाइड्रेट इसमें पाए जाते हैं, ये बोल रहा है कि नेवर फाउंड इन इट, तो यहाँ पे इनकरेक्ट कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। 70 नंबर क्वेश्चन की बात करें, Which of the following compound provides sticky character to the bacterial cell? निम्न में से कौन सा पदार्थ जीवाणु कोशिका को चिपचिपा प्रदान करता है? अब कोई भी बैक्टीरिया की सेल है, अगर वो किसी के साथ चिपक रही है तो अपनी आउटर सरफेस से चिपकेगी, और आउटर सरफेस क्या होती है, ग्लाइकोकैलिक्स। तो अपन यहाँ कह सकते हैं आंसर है ग्लाइकोकैलिक्स। देखो बच्चों, पेपर जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड है और एनसीईआरटी का ही एप्लीकेशन है, ठीक है। काफी मेहनत बच्चों अपन ने यहाँ पर इस पेपर में की है। आगे देखें 71 नंबर क्वेश्चन की बात करें, Which of the following cell organelle is known as protein factory? निम्न में से कौन सा कोशिकांग प्रोटीन फैक्ट्री कहलाता है? लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियोलस, राइबोसोम। तो प्रोटीन की फैक्ट्री किसको बोलते हैं हम लोग? राइबोसोम को बोलते हैं, क्योंकि राइबोसोम का फंक्शन ही क्या है? पॉलीपेप्टाइड चेन का फॉर्मेशन करना, प्रोटीन का फॉर्मेशन करना। नेक्स्ट 72 देखते हैं। Which type of vacuole provide floating nature to bacteria? Sap vacuole, gas vacuole, contractile vacuole या फूड वैक्यूल? बच्चों गैस वैक्यूल। जैसे मान लो कोई प्रोकैरियोटिक सेल है और प्रोकैरियोटिक सेल में ये क्या है? Gas vacuole. अब गैस वैक्यूल के अंदर क्या होता है? गैस भरी होती है, और गैस भरने से क्या होता है? प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर अगर हवा भरी हुई है, भाई इसमें एयर भरी होती है, मेटाबॉलिक एयर होती है, तो वो जो एयर है अगर वो सेल के अंदर वैक्यूल में है तो वो सेल पानी में डूबती नहीं है, बल्कि हमेशा वाटर की सरफेस पे रहती है। ठीक है, इसे बोलते हैं फ्लोटिंग नेचर। तो फ्लोटिंग नेचर किससे आता है? गैस वैक्यूल से आता है। 73 की बात मैं करना चाहूं, the animal cell is different from a plant cell in having. जंतु कोशिका पादप कोशिका से निम्न को रखने में भिन्न होती है। तो एनिमल सेल में ऐसा क्या है जो प्लांट सेल में नहीं है? राइबोसोम दोनों में है, न्यूक्लियस दोनों में है, गोल्जी बॉडी दोनों में है, सेंट्रोसोम, बिल्कुल सेंट्रोसोम जो है वो एनिमल सेल में होता है, प्लांट सेल में सेंट्रोसोम नहीं होता। बट इसका मतलब ये भी नहीं है कि किसी भी प्लांट सेल में नहीं होता, कुछ एक्सेप्शन इसके होते हैं, बाकी ऑलमोस्ट प्लांट सेल में सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता। Next question number 74, which of the following statement is incorrect? निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Middle lamella is made up of calcium and magnesium pectate. मध्य पटलिका कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट से बनी है। बिल्कुल अपन कह सकते हैं कि जो मिडिल लेमिला होती है वो मिडिल लेमिला किससे बनती है? कैल्शियम पेक्टेट से और मैग्नीशियम पेक्टेट से बनती है। Secondary cell wall is found in hardly woody parts of plant. द्वितीय कोशिका भित्ति कठोर काष्ठीय पादप भाग में पाई जाती है। बिल्कुल जो सेकेंडरी सेल वॉल अपन कह सकते हैं कि वो सेकेंडरी सेल वॉल किसमें होती है? प्लांट का जो वुडी पार्ट है, जो काफी हार्ड है, जहां लकड़ी होती है, वहां ये पाया जाता है। Plasmodesmata are cytoplasmic bridge that connect the neighbouring plant cell. बिल्कुल प्लाज्मोडेस्माटा बताया था आपको, जो बच्चों प्लांट सेल आपस में अटैच होती है उनके बीच में क्या होता है? प्लाज्मोडेस्माटा, जो कि साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन है, जिसका फंक्शन क्या है? जिसका फंक्शन है वाटर वगैरह का ट्रांसपोर्ट करना। Secondary wall is formed on the outer side of the cell. No बच्चों, सेकेंडरी सेल वॉल तो प्लांट सेल में अंदर की तरफ बनती है, न कि बाहर की तरफ बनती है। तो यहाँ पे इनकरेक्ट कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। 75 की बात करें, Which one is related with ATP formation? निम्न में से कौन सा एटीपी के निर्माण से संबंधित है? एटीपी के निर्माण से संबंधित कौन सा हो गया? जिसमें एनर्जी बनती है। एटीपी का मतलब क्या है? एनर्जी। और एटीपी का फॉर्मेशन कहां पर होगा? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। जो इनर मेम्ब्रेन है उस पर जो ऑक्सीसोम है, ऑक्सीसोम में जो एफ वन पार्टिकल है, एफ वन पार्टिकल में जो सरफेस है, उस सरफेस के ऊपर फॉर्मेशन किसका होगा? एटीपी का। खैर जो भी है, तो एटीपी का फॉर्मेशन कौन कर रहा है? Mitochondria. Next question number 76 की बात करें, Which of the following is common to both ER and Golgi complex? निम्न में से कौन ईआर तथा गोल्जी कॉम्प्लेक्स के लिए एक समान है, एक जैसा? Both are double membrane bound, नहीं, ईआर भी सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड है और गोल्जी बॉडी भी सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड है। Both have cisternae, ER and Golgi body दोनों में सिस्टर्नी होती है, बिल्कुल ये यहां पर एक कॉमन कैरेक्टर आप कह सकते हैं। Both contain their own DNA, both क्या एक में डीएनए नहीं है, ठीक है। Both are semi autonomous, no, जो सेमी ऑटोनोमस है वो या तो क्लोरोप्लास्ट है या माइटोकॉन्ड्रिया है, न तो ईआर है न गोल्जी बॉडी है। तो यहां पर कॉमन क्या हो गया इनके अंदर? सिस्टर्नी का होना। 77 की बात करते हैं। In prokaryotes ribosome consist of two subunits which are. Prokaryotic में क्या होता है? 70S होता है, और 70S में आपको पता ही है, एक तो होती है स्मॉल 30S unit, एक होती है लार्ज 50S यूनिट। तो 30S and 50S, तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। 78 की बात अपन करें, the structure present inside the nucleus responsible for ribosomal unit formation is. केंद्रक में कौन सी संरचना राइबोसोम इकाई के निर्माण के लिए उत्तरदायी है? राइबोसोम किससे बनता है? आर आरएनए से, और आर आरएनए का फॉर्मेशन कौन करता है? न्यूक्लियोलस करती है। तो अपन कह सकते हैं आंसर यहां पर क्या हो गया? न्यूक्लियोलस। मेसोसोम बच्चों यहां पर नहीं होगा, ठीक है, मेसोसोम तो प्रोकैरियोटिक सेल में है, प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस होता ही नहीं है। न्यूक्लियोप्लाज्म नहीं, न्यूक्लियोलस। ये क्या करता है? न्यूक्लियोलस जो होता है वो किसका फॉर्मेशन करेगा? न्यूक्लियोलस से फॉर्मेशन होगा आर आरएनए का, और आर आरएनए जो है उससे फॉर्मेशन किसका होता है? राइबोसोम का। 79 की बात करें, Chromatin is essentially composed of. Chromatin fibre का फॉर्मेशन किससे होता है? तो क्रोमेटिन फाइबर का फॉर्मेशन किससे होगा? आप कह सकते हैं डीएनए से होता है। भी क्रोमेटिन फाइबर किससे बनता है मैं बताऊं आपको। क्रोमेटिन फाइबर जो है उस क्रोमेटिन फाइबर के अंदर होता है एक तो डीएनए, हिस्टोन, इसके अलावा नॉन हिस्टोन, इसके अलावा आरएनए एंड मेटल आयंस। तो क्रोमेटिन के लिए DNA only, RNA only, DNA and histone, DNA and ribosome. तो आंसर कौन सा हो गया? DNA and histone. ये तो क्रोमेटिन फाइबर में डेफिनेटली होते हैं, हालांकि आरएनए भी होता है, ठीक है, पर यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से आंसर जो है वो कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। 80 number question, microbodies are membrane bound, non membrane, present only in plants, present only in animal. देखो माइक्रोबॉडी जो है, पहले तो आप कह सकते हैं ये मेम्ब्रेन बाउंड होती है। दूसरी बात, ये जो माइक्रोबॉडी हुआ करती है, ये माइक्रोबॉडी बच्चों प्लांट के अंदर भी होती है और माइक्रोबॉडी किसमें होती है? एनिमल के अंदर भी होती है। जैसे, अ, माइक्रोबॉडी के तीन टाइप हुआ करते हैं, एक तो कौन सा? पेरोक्सिसोम, इसके अलावा स्फीरोसोम एंड ग्लाइऑक्सीसोम। पेरोक्सिसोम प्लांट एनिमल दोनों में होता है, स्फीरोसोम सिर्फ प्लांट में है। तो कुल मिला के माइक्रोबॉडी प्लांट में भी होती है, एनिमल के अंदर भी होती है। तो मेम्ब्रेन बाउंड माइन्यूट वेसिकल सही है, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड गलत हो गया, प्रेजेंट ओनली एनिमल गलत है, ओनली प्लांट्स गलत है, रॉन्ग है। तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आगे बात करते हैं question number 81, which of the following organelle show polymorphism. तो पॉलीमॉर्फिज्म कौन शो करता है? लाइसोसोम। उसमें रीजन है क्योंकि जो लाइसोसोम हुआ करता है, आप बता सकते हो कि lysosome primary lysosome, secondary lysosome, tertiary lysosome, autolysosome, इस तरीके से लाइसोसोम जो हुआ करता है उसके मेनी टाइप्स होते हैं। और टाइप्स में क्या कहूं, एक लाइसोसोम जो है वो कभी तो प्राइमरी लाइसोसोम के फॉर्म में है, जैसे ही सेल में कोई फेगोसोम आ गया या कोई पिनोसोम आ गया तो वो ही प्राइमरी लाइसोसोम कन्वर्ट किसमें हो गया? सेकेंडरी लाइसोसोम में। फिर वो ही कन्वर्ट किसमें हो गया? टर्सरी लाइसोसोम में। तो इस तरीके से देखो लाइसोसोम जो है वो एक से ज्यादा फॉर्म के अंदर आ रहा है। तो यहाँ पे आंसर आप कह सकते हैं कौन सा हो गया? आंसर आप कह सकते हैं यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन है। 82, correct statement in relation to nucleolus is, कौन सा कथन केंद्रिका के संदर्भ में सही है? It is a cytoplasmic structure, यह एक कोशिका द्रव्य संरचना है। बिल्कुल आप कह सकते हो कि ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि ये जो, अ, न्यूक्लियोलस है वो साइटोप्लाज्मिक नहीं, ये कैरियोप्लाज्मिक है, ये न्यूक्लियोप्लाज्मिक है।
It is separated from nucleoplasm by nuclear envelope. यह केंद्रक द्रव्य से केंद्र के आवरण द्वारा पृथक होती है, गलत है। ये बच्चों केंद्रक द्रव्य के अंदर होती है और केंद्र के आवरण से घिरी होती है, surrounded by nuclear membrane. It is the site of R R N A synthesis, बिल्कुल सही है। They are larger cell actively engaged in lipid synthesis, no. Lipid synthesis के अंदर आप यहाँ पे कह सकते हैं ये जो है वो नहीं होता, ठीक है। पूछा कि आपको इसमें करेक्ट कौन सा है, तो जो फर्स्ट है वो रॉन्ग हो गया। It is separated from nucleoplasm by nuclear envelope, wrong हो गया। Site of R R N A synthesis बिल्कुल सही है। They are larger cells actively engaged in lipid, lipid नहीं, यहाँ पे क्या आएगा, प्रोटीन आएगा, तो ये भी यहाँ पे क्या हो गया, गलत हो गया। तो 82 में अगर आप कंडीशन देखें तो आंसर कौन सा हो गया, तीसरा ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आगे बात करते हैं इसके अंदर 83, the function of polysome in bacterial cell is to. जैसे मान लो कोई पॉलीसोम होता है, पॉलीसोम का मतलब एमआरएनए, और एमआरएनए के अंदर बहुत सारे क्या होते हैं, राइबोसोम। फिर इन राइबोसोम के ऊपर क्या होते हैं, एमआरएनए में राइबोसोम है, तो हर राइबोसोम में जो लार्ज सब यूनिट है उससे फॉर्मेशन किसका होगा, प्रोटीन का। प्रोटीन कैसी बनेगी, जिस इंफॉर्मेशन किसमें होती है, एमआरएनए के अंदर, तो उस translate the mRNA into protein, translate का मतलब ही क्या होता है, प्रोटीन का फॉर्मेशन करना। तो एमआरएनए जो है उस एमआरएनए के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है उसको ट्रांसलेट करना प्रोटीन के फॉर्म में, इसको आप लोग क्या कह सकते हैं, ट्रांसलेशन। ये पॉलीसोम करता है। स्टोर करना इसका फंक्शन नहीं है, कोई सिंथेसिस नहीं करता है, कोई ये यहाँ आप कह सकते हो बिगनेसी में हेल्पफुल नहीं है। Next question number 84, in plants the tonoplast facilitate the transport of a number of ions and other materials. पादप में टोनोप्लास्ट आयनों व अन्य पदार्थों का अभिगमन करता है। कैसे? जैसे मान लो यहाँ पर ये सेल है, ठीक है, और बच्चों सेल के अंदर ये जो आप देख रहे हो ये क्या है, टोनोप्लास्ट। और सबस्टांस जो है वो सबस्टांस अपनी लो कंसंट्रेशन से इस वैक्यूल के अंदर जाते हैं हाई कंसंट्रेशन की तरफ, against gradient, low to high जाता है। सबस्टांस लो टू हाई जाता है। लो टू हाई क्यों जा रहा है? क्योंकि बच्चों यहाँ तो सबस्टांस को स्टोर किया जाएगा। अगर वैक्यूल में सबस्टांस को स्टोर करोगे तो यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या हो गई, हाई, और लो टू हाई अगर जाए तो इसे कहते हैं अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, सांद्रता प्रवणता के विपरीत। तो against concentration gradient into vacuole बिल्कुल सही है। Along concentration gradient into vacuole, along नहीं अगेंस्ट, अलोंग तो क्या हो गई, हाई टू लो हो गई। Along concentration gradient no, against concentration gradient in contractile vacuole no. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। बिल्कुल आप कह सकते हो कि ये जो है वो एक एनसीईआरटी की लाइन दे रखी है। Next question number 85, select the answer which correctly match the organelle and its function. यहाँ ऑर्गेनली है, यहाँ फंक्शन है। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल फेगोसाइटोसिस नो, क्योंकि फेगोसाइटोसिस जो है वो फूड वैक्यूल का फंक्शन है, डाइजेशन फूड वैक्यूल में होता है, न कि कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल में होता है। Golgi apparatus, synthesis of steroid hormone नहीं, स्टेरॉइड्स का फॉर्मेशन एसईआर करती है, न कि गोल्जी बॉडी करता है। आरईआर प्रोटीन सिंथेसिस बिल्कुल सही है। SER synthesis of lysosomal enzyme, lysosome के एंजाइम का फॉर्मेशन तो आरईआर करती है, न कि एसईआर करती है, क्योंकि बच्चों एंजाइम किससे बनेगा, प्रोटीन से, और प्रोटीन कहां से आएगा, आरईआर से। तो यहाँ करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, third option. Next question number 86, mitochondria are divided by, सूत्रकणिका विभाजित होती है बडिंग से, फ्रेगमेंटेशन से, फिजन से या स्पोर फॉर्मेशन से। तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, फिजन होता है। एक माइटोकॉन्ड्रिया से दो माइटोकॉन्ड्रिया, दो माइटोकॉन्ड्रिया से चार माइटोकॉन्ड्रिया, इस तरीके से बच्चों आप कह सकते हो कि फिजन होगा, और फिजन के थ्रू क्या होगा, ओके, तो फिजन के थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया में डिवीजन होगा। 87। नेक्स्ट यहां पर देखें, gas vacuole are found in, gas रिक्तियां किसमें पाई जाती है? तो गैस वैक्यूल किसमें होती है, blue green algae, purple and green sulphur bacteria, brown algae या more than one option is correct. तो बच्चों गैस वैक्यूल जो है एक तो ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर होगी, एक purple and green sulphur bacteria में होती है। तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। 87 में आंसर कौन सा हो गया इसके अंदर, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा 87 के अंदर। नेक्स्ट 88 की बात करें, which of the following structure lack membrane, centriole में मेम्ब्रेन नहीं होता, बिल्कुल सही है। फ्लैजिला मेम्ब्रेन बिल्कुल कवर्ड होती है, राइबोसोम मेम्ब्रेनलेस है, माइक्रोबॉडी मेम्ब्रेनस होती है। तो आंसर यहाँ पे हो गया ए एंड सी। तो बच्चों 88 का जो आंसर है वो कौन सा हो गया, आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर 3 हो गया। 89 की बात करें, which structure is covered by single membrane, mitochondria, lyse, vacuole, chloroplast और साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल। ये बच्चों जीरो मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेनलेस है। क्लोरोप्लास्ट में टू मेम्ब्रेन, वैक्यूल में वन मेम्ब्रेन, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर टू मेम्ब्रेन। तो सिंगल मेम्ब्रेन किसमें होती है, आंसर इसका हो गया वैक्यूल, जिसका नाम क्या है, टोनोप्लास्ट। क्वेश्चन नंबर 90 की बात करें, ए न्यूक्लियर पोर अलाउ, केंद्र के छिद्र होने देता है, protein movement only, RNA movement only, unidirectional movement of DNA या RNA and protein movement. Answer यहां पे है आरएनए एंड प्रोटीन मूवमेंट। जो बच्चों न्यूक्लियर पोर हुआ करता है, अगर आप कंडीशन देखें, अगर आप न्यूक्लियर पोर की बात करें इसके अंदर, ये मान लो न्यूक्लियर पोर है, तो जनरली आप लोग क्या देखते हो, अंदर तो कौन आता है, प्रोटीन, और बाहर कौन जाता है, आरएनए। तो देखो न्यूक्लियर पोर का फंक्शन क्या है, आरएनए प्रोटीन का मूवमेंट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें, Which one of the following structure determine the shape of the cell and provide a strong structural support to prevent the bacterium from bursting? निम्न में से कौन सी संरचना जीवाणु कोशिका की आकृति का निर्धारित करती है और मजबूत संरचनात्मक सामर्थ्य प्रदान करती है और इसे फटने से बचाती है? तो देखो अपन कंडीशन यहाँ पर देखें, जो सेल है उसके अंदर मैकेनिकल सपोर्ट कौन दे सकती है, तो इसका आप कह सकते हो सेल वॉल। सेल वॉल जो है वो बच्चों काफी दृढ़ संरचना होती है, वो काफी रिजिड स्ट्रक्चर होती है, काफी कठोर संरचना होती है, जिससे क्या होता है सेल को बाहर से एक मजबूती मिलती है। साइटोस्केलेटल तो स्ट्रेंथ देता है अंदर से, और सेल वॉल बच्चों स्ट्रेंथ मजबूती देगा बाहर से। नेक्स्ट 92 नंबर क्वेश्चन, 92 बच्चों यहां पर है, which of the following is correct for the diagram given below. तो इस डायग्राम की बात अपन यहाँ पे करेंगे। सबसे पहले देखो बच्चों डायग्राम यहाँ पर किसका है, ये डायग्राम यहाँ पर एक आप कह सकते हैं सीलिया या जो फ्लैजिला है उसका डायग्राम है। तो यहाँ पर है it represent prokaryotic flagella, no बच्चों प्रोकैरियोटिक फ्लैजिला में ये जो माइक्रोट्यूबुल्स आप देखते हो ना, ये नहीं हुआ करती है। It possess nine plus zero microtubules organisation, नहीं, ये बच्चों नाइन प्लस जीरो नहीं है बल्कि नाइन प्लस टू है। देख लो आपके सामने की बात है, नाइन तो क्या हो गया डबलेट, और दो बच्चों यहाँ पर क्या हो गए singlet. Both one and two, no. It represent hair like outgrowth of cell membrane in eukaryotes, ciliates and flagellates, बिल्कुल सही है। जो प्रोकैरियोटिक है उसमें तो बच्चों क्या होता है मेम्ब्रेन लेस होता है, लेकिन यूकैरियोटिक सेल के अंदर कैसा होता है मेम्ब्रेनस होता है। यूकैरियोटिक सेल के अंदर जो सीलिया फ्लैजिला है वो सरफेस पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर है जो बच्चों सेल मेम्ब्रेन से क्या होता है इस तरीके से कवर होता है। 93 mitochondria is mainly related with, सूत्र कणिका का संबंध किससे है? Protein synthesis, anaerobic respiration, aerobic respiration, lipid synthesis. देखो बच्चों माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होने को तो प्रोटीन का फॉर्मेशन भी हो सकता है, पर मेनली इसका संबंध किससे है, आप कह सकते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन से है, क्योंकि प्रोटीन का फॉर्मेशन तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी हो सकता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी हो सकता है, आरईआर के थ्रू भी हो सकता है, पॉलीसोम भी कर सकता है, राइबोसोम भी कर सकता है, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो ही सिर्फ रेस्पॉन्सिबल किसके लिए है, एरोबिक रेस्पिरेशन के लिए। Then answer will be aerobic respiration. 94 number question की बात करें, Nuclear membrane is absent, nuclear membrane उसमें एब्सेंट है जो कौन होगा, प्रोकैरियोटिक सेल होगी। तो पेनिसिलियम तो फंजाई है, ये तो यूकैरियोटिक सेल हो गया। एगेरिकस कौन है, फंजाई, यूकैरियोटिक सेल है। वोल्वॉक्स एक एल्गी है, यूकैरियोटिक सेल है। नोस्टो क्या है, एक ब्लू ग्रीन एल्गी, और बच्चों ब्लू ग्रीन एल्गी क्या होता है, प्रोकैरियोटिक सेल है। तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। 95 की बात करें, Eubacterial flagella are made up of, जो you bacteria का कशाभिका है, जो फ्लैजिला है, अगर आप इसकी बात करें तो ये किससे बनती है, तो पता होना चाहिए आपको you bacteria के फ्लैजिला में क्या होता है इस तरीके से यू, ये बेसल बॉडी, ये हुक और ये क्या होगा, फिलामेंट। तो आंसर यहाँ पे हो गया basal body, hook and filament, basal body, hook and filament. Answer कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। क्वेश्चन नंबर 96 की बात अपन करें, nine plus two microtubules arrangement is commonly present in, nine plus two अगर आप अरेंजमेंट की बात करो तो जैसे अपन कह सकते हैं यहाँ पर बेसल बॉडी, बेसल बॉडी जो है उस बेसल बॉडी के अंदर तो नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होगा, क्योंकि बच्चों बेसल बॉडी जो है और जो सेंट्रियोल है ये तो एक जैसे है। सेंट्रियोल से क्या बनता है, बेसल बॉडी, और बेसल बॉडी से क्या बनता है, सेलिया। सेंट्रियोल कैसा होगा अगर आप कंडीशन देखें, सेंट्रियोल यहाँ पे होगा नाइन प्लस जीरो, बेसल बॉडी भी कैसा है नाइन प्लस जीरो, लेकिन बच्चों सीलिया जो है वो कैसा होगा नाइन प्लस टू। तो 96 में जो करेक्ट आंसर वो कौन सा हो गया, 96 में करेक्ट आंसर हो गया थर्ड ऑप्शन। फिर बात करते हैं 97 की, cytoskeletal is made up of, जो साइटोस्केलेटल है वो किससे बनता है, कैल्शियम कार्बोनेट से, no, callose deposit, no, cellulosic filament, no, proteinaceous filament, बिल्कुल। बच्चों साइटोस्केलेटल बनता है माइक्रो ट्यूबुल से, माइक्रोफिलामेंट से और इंटरमीडिएटरी फाइबर से, और ये तीनों के तीनों किससे बनते हैं, प्रोटीन से बनते हैं। तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। 98 की बात करें, which structure perform the function mitochondria in bacteria, जो माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन है वो बैक्टीरिया में कौन करता है, तो अपने को पता है मीजोसोम। मीजोसोम जो है वो क्या है, सेल मेम्ब्रेन का इनफोल्डिंग होता है इस तरीके से। ये glycocalyx, cell wall, cell membrane और उसका इनफोल्डिंग क्या है, सेल मेम्ब्रेन का जो इनफोल्डिंग है उसे आप लोग कह सकते हैं मीजोसोम, और वो ही किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, बोलो, वही रेस्पॉन्सिबल है एरोबिक रेस्पिरेशन के लिए, एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, जो फंक्शन यूकैरियोटिक में किसका है, माइटोकॉन्ड्रिया का है। ठीक है, आगे बात करते हैं question number 99, mitochondria will be found in abundance in cells of tissues having, निम्न में से किस ऊतक की कोशिकाओं में माइटोकॉन्ड्रिया अधिक संख्या में होता है। देखो कोई भी सेल, कोई भी टिश्यू अगर ज्यादा एक्टिव है, ज्यादा एक्टिव होने का मतलब है उसमें ज्यादा फिजियोलॉजिकल इंटरेक्शन होती है, और अगर फिजियोलॉजिकल इंटरेक्शन ज्यादा हो रही है तो उसमें डेफिनेटली आप कह सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया क्या होगा, ज्यादा होगा।
तो minimum activity, average activity, maximum activity या नन ऑफ this. Answer यहाँ पे क्या हो गया? Maximum activity. ओके, आगे देखो क्वेश्चन नंबर 100 जो कि अपना लास्ट क्वेश्चन है। Which is larger cell organelle. बच्चों एनसीईआरटी में सबकी साइज दे रखी है डाटा के अंदर, तो आप कह सकते हैं यहाँ पे, अ, क्लोरोप्लास्ट जो है वो क्लोरोप्लास्ट सबसे बड़ा कोशिकांग है इनके अंदर, और क्लोरोप्लास्ट से स्मॉल कौन है? माइटोकॉन्ड्रिया है। तो क्लोरोप्लास्ट की जो साइज है वो इनके अंदर क्या है? मैक्सिमम है। इस तरीके से बच्चों आज हमने 100 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन किया। जो क्वेश्चंस है वो बच्चों पूरा प्रयास किया हुआ है, पूरी कोशिश की गई है, एनसीईआरटी बेस्ड हो, एग्जाम ओरिएंटेड हो। उम्मीद आपने इस बायो डीटीएस के 100 क्वेश्चंस को अच्छे से एंजॉय किया होगा। Thank you, thank you so much.
Good morning friends, Bio-Chem की डीटीएस सीरीज में आज हम सॉलिड स्टेट का पार्ट डिस्कशन करने जा रहे हैं। प्रॉब्लम नंबर फर्स्ट क्या कह रहे हैं बेटा, which of the following will show anisotropy. कौन सा एनिसोट्रॉपी शो करेगा? तो सिंपल सी बात है, आयनिक, अ, क्रिस्टलिन सॉलिड जो है वो एनिसोट्रॉपी शो करते हैं, तो क्रिस्टलिन सॉलिड में आपका सेकंड आ जाएगा। तो आंसर कौन सा है बेटा? सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगला प्रॉब्लम क्या करता है, major binding force in diamond, silicon and quartz. तो सिंपल सी बात है, डायमंड, सिलिकॉन और क्वार्ट्ज जो है कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, इसलिए इसमें रेस्पॉन्सिबल बाइंडिंग फोर्स जो होगा कोवेलेंट बॉन्ड फोर्स होगा। तो इसका आंसर कौन सा है बेटा? Third. Next problem, which type of crystal lattice contain more than one Bravais lattice. ठीक है, तो more than one Bravais lattice, hexagonal में नहीं, ट्राइक्लिनिक में नहीं, रोम्बोहेड्रल में नहीं, मोनोक्लिनिक। इसका आंसर कौन सा आएगा? मोनोक्लिनिक आएगा। ठीक है, इसमें दो ब्रेविस लैटिसेस प्रेजेंट होंगे। ठीक है, फोर्थ वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, a compound is formed by two elements Y and Z. एक कंपाउंड जिसके अंदर Y and Z present है, Z form CCP. By the way हमने मान लिया नंबर ऑफ एटम इसके कितने आ रहे हैं, एन सीसीपी के। तो atoms Y occupy one third of tetrahedral void. Atom Y जो है वन थर्ड ऑक्यूपाई कर रहे हैं टेट्राहेड्रल वॉइड के। टोटल नंबर ऑफ एटम्स अगर एन है तो नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड जो होंगे वो कितने होंगे, टू एन के बराबर। लेकिन वाई जो है कंप्लीटली ऑक्यूपाई नहीं कर रहा, केवल और केवल वन थर्ड पार्ट ऑक्यूपाई कर रहा है, इसलिए इसका कौन सा लेंगे, वन थर्ड पार्ट। दोनों का रेशियो निकालोगे तो आपके पास रेशियो जाएगा टू रेशियो थ्री के बराबर। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला बनेगा वो आपके पास वाई टू जेड थ्री का फॉर्मूला बनेगा, जो कि ऑप्शन फर्स्ट के अंदर मैच कर रहा है। तो आंसर कौन सा है बड़ा, फर्स्ट आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगला प्रॉब्लम क्या करें, if the distance between Na plus and Cl minus in NaCl crystal is 265 picometer, the edge length of the unit cell will be. तो सिंपल सी बात है, NaCl के स्ट्रक्चर के अंदर R plus plus R negative की वैल्यू जो होती है वो A by two के बराबर। अब R plus और R negative का जो सम है वो कितना है, 265 के बराबर दे रखा है, ठीक है। ये किसके बराबर होगा, A by two के बराबर। तो A की वैल्यू जो आपके पास आएगी 265 मल्टीप्लाई बाई 2 के बराबर, तो आपका आंसर जो आएगा 530 पिकोमीटर के बराबर आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next problem, in the face centred cubic unit cell edge length is, आपको पूछा गया है फिर एफसीसी के अंदर एज लेंथ और आर के बीच का रिलेशन क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, एफसीसी के अंदर रिलेशन होता है root two A is equal to four R के बराबर। तो ए की वैल्यू जो आएगी four R divide by root two के बराबर बराबर आएगी। ऐसा रिलेशन जो है वो सेकंड में मैच करा है, इसलिए आज आपका आंसर सेकंड होगा। Next problem, which type of following is molecular solid. आपको बताना है कौन सा मोलिकुलर सॉलिड है, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, NaCl ionic solid है, डायमंड कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, कार्बोरेंडम भी क्या है, कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, जबकि ड्राई आइस जो होता है वो सॉलिड CO2 होता है और सॉलिड CO2 एक मोलिकुलर सॉलिड का एग्जांपल होता है। तो आंसर कौन सा है बेटा, first. Next problem, eighth problem, the density of density of metal which crystallizes in BCC. BCC में क्रिस्टलाइज हो रहा है, इसलिए Z की वैल्यू 2 के बराबर आएगी। With unit cell of edge length, edge length की वैल्यू दे रखी है 300 पिकोमीटर एंड मोलर मास दे रखे है m की वैल्यू 50 के बराबर दे रखी है। आपको मालूम होना चाहिए कि जो फॉर्मूला है d का, d बराबर क्या होता है, z into m divide by A cube into N A, ठीक है। आपको डेंसिटी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब दे रखी है, जो भी वैल्यूज लिखोगे ना वो आप ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में लिखोगे। तो z is equal to कितना दे रखा है आपके पास, 2 इंटू मोलिकुलर मास कितना है 50 डिवाइड बाई A की वैल्यू आपके पास 300 पिकोमीटर। तो पिकोमीटर को आपको किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, सेंटीमीटर क्यूब में, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सेंटीमीटर इसकी वैल्यू होगी 10 की पावर माइनस टेन का whole cube into N A की वैल्यू 6.023 इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री। इसको अगर आप कैलकुलेट करोगे ना तो वैल्यू आपके पास आएगी 6.15 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के बराबर आ जाएगी। इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, थर्ड। नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगला प्रॉब्लम देखिए, coordination number of C S plus and C L minus in C S C L crystal. तो सिंपल सी बात है, सीजियम क्लोराइड के स्ट्रक्चर के अंदर Cl माइनस कॉर्नर को ऑक्यूपाई करता है, जबकि C S plus जो है वो सेंटर को ऑक्यूपाई करता है। तो सेंटर का कोऑर्डिनेशन नंबर जो होगा 8 के बराबर, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर इसका भी 8 के बराबर और Cl minus का भी 8 के बराबर आएगा, क्योंकि इनका दोनों का रेशियो जो आएगा 1 रेशियो 1 के बराबर आएगा, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर 8 रेशियो 8 के बराबर आ जाएगा, ठीक है।
Next problem, how many chloride ions are surrounded surrounding sodium ion in sodium chloride. तो सिंपल सी बात है, सोडियम क्लोराइड के स्ट्रक्चर के अंदर Na plus जो है वो ऑक्टाहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई करता है, जबकि Cl minus FCC को ऑक्यूपाई करता है। ऑक्टाहेड्रल वॉइड का कोऑर्डिनेट नंबर कितना आता है, 6 के बराबर। तो जाहिर सी बात इसका भी कोऑर्डिनेट नंबर कितना आएगा, 6 के बराबर। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है कि कितने क्लोराइड आयन Na plus को सराउंड कर रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, Na plus को टोटल, अ, एक Na plus को 6 Cl minus surround कर रहे हैं। इसका आंसर जो आएगा थर्ड वाला हो जाएगा। Next problem, the coordinate number of metal crystallizing in hexagonal close packing. आपको पूछा गया है कि भाई एचसीपी के अंदर आपके पास जो एटम ऑक्यूपाई हो रहा है ना, इसका कोऑर्डिनेट नंबर बताना है। तो सिंपल सी बात है, एचसीपी का आप स्ट्रक्चर बनाओगे तो एचसीपी के स्ट्रक्चर के अंदर आपको मालूम इस टाइप से होता है, कॉर्नर्स पे एटम्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इसके कॉर्नर्स पे एक बॉडी के सेंटर पे यहाँ पे तीन बीच में होते हैं, तीन ऊपर की तरफ आएँगे। तो अगर मैं इसको एज्यूम करूँ, इस एटम को अगर लेके चलूं, इससे छह एटम तो सराउंड में, तीन नीचे और तीन ऊपर की तरफ भी आएँगे, तो टोटल कोऑर्डिनेट नंबर जो आएगा वो टोटल कितना आएगा बेटा, 12 के बराबर आ जाएगा, ठीक है। Next problem, the unit cell of BaCl2, BaCl2 दे रखा है, BaCl2 में फ्लोराइट स्ट्रक्चर है, तो फ्लोराइट स्ट्रक्चर के अंदर फ्लोराइट स्ट्रक्चर बेसिकली CF2 का स्ट्रक्चर होता है, जिसमें F minus जो है वो ऑल टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करता है, किसके, एक तरह से एफसीसी के टेट्राहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई करता है, ठीक है ना। सेम केस यहाँ पे भी ऐसी फ्लोराइट स्ट्रक्चर दे रखा है। तो सिंपल सी बात कि यहाँ पे आपके पास ये जितने भी बी ए प्लस टू है ना, वो किसको ऑक्यूपाई करेगा, एक तरह से एफसीसी को ऑक्यूपाई करेगा, और एफसीसी के अंदर नंबर ऑफ एटम्स कितने आएँगे, 4 के बराबर। Same Cl minus ion all tetrahedral void को ऑक्यूपाई करेगा, ऑल टेट्राहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई करेगा, तो total number of tetrahedral void just double than the number of atoms, तो ये कितने के बराबर, 8 के बराबर आएँगे। तो ऐसा ऑप्शन जो मैच कर रहा है कि 4 B A plus two ions present होंगे and 8 C L minus ions present होंगे, तो इसका आंसर जो होगा वो सेकंड वाला हो जाएगा। Next problem, which of the following show Frenkel defect and Schottky defect. तो सिंपल सा प्रॉब्लम है, AgBr जो है वो Frenkel defect and Schottky defect both show करता है, तो इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। अगला problem, the number of carbon atoms per unit cell of the diamond. तो डायमंड का स्ट्रक्चर बेसिकली ZnS type का स्ट्रक्चर होता है, एफसीसी को ऑक्यूपाई करता है। तो ZnS के अंदर S minus two जो है कॉर्नर को ऑक्यूपाई करता है, साथ ही साथ अल्टरनेट टेट्राहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई करता है। तो सिमिलरली यहाँ पे वहाँ पे Zn plus two और S minus two ions present नहीं होंगे, सभी जगह आपके पास कार्बन प्रेजेंट होंगे। तो कार्बन्स में कार्बन एफसीसी को ऑक्यूपाई करेगा, एफसीसी के टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे, 4, प्लस साथ में alternate tetrahedral void, total number of tetrahedral void 8 होंगे, लेकिन अल्टरनेट होगा तो इसका हाफ हो जाएगा, तो टोटल कितने आएँगे, 4। तो number of atoms carbon atom per unit cell कितने आएँगे, 8 के बराबर। तो आंसर कितना आएगा बेटा, 8 के बराबर।
अगला, the vacant space in BCC unit cell is where, BCC में पैकिंग एफिशिएंसी जो होती है ना वो 68 के बराबर, तो वैकेंट स्पेस 100 माइनस 68 कितना होगा, 32% के बराबर आ जाएगा। थर्ड वाला आंसर होगा। Packing efficiency in FCC, FCC में पैकिंग एफिशिएंसी सीधी सी बात है 74% होती है, आंसर फर्स्ट हो जाएगा। 17 वाला प्रॉब्लम देखिए बेटा, the number of atoms in 100 gram of an FCC crystal with density 10 gram per centimetre cube and edge length equal to 200 picometre. ठीक है, प्रॉब्लम क्या कह रहा है, ये आपके पास जो वैल्यू दे रही है वो डब्ल्यू है, टोटल वैल्यू है, टोटल वेट जो दे रखा है 100 ग्राम के बराबर, डेंसिटी की वैल्यू दे रखी है 10 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के बराबर, ठीक है ना, एंड एज लेंथ ए जो दे रखी है 200 पिकोमीटर के बराबर। 200 पिकोमीटर का मतलब क्या होगा, 200 मल्टीप्लाई बाई 10 की पावर माइनस टेन सेंटीमीटर, इसका मतलब क्या हुआ 2 इंटू टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर के बराबर आएगा। तो यहां से आपके पास क्या आएगी, ए की वैल्यू। देखो आपको मालूम होना चाहिए कि डेंसिटी का फॉर्मूला होता है D is equal to Z into M divide by क्या आएगा, A cube into N A. Density आपके पास ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में दे रखी है, इसलिए आपके पास क्या लिखोगे 10 gram per centimetre cube, that would be equal to Z की वैल्यू एफसीसी के अंदर कितनी आएगी, 4 के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे 4 मल्टीप्लाई बाई क्या होगा एम, यहाँ पे ए की वैल्यू 2 इंटू टेन की पावर माइनस एट का होल क्यूब मल्टीप्लाई बाई क्या आएगा एन ए के बराबर, ठीक है। यहां से हम एम को कैलकुलेट करोगे, आप अगर एम को कैलकुलेट करोगे तो 10 डिवाइड बाई कितना आएगा 4 के बराबर, मल्टीप्लाई बाई 2 इंटू, सॉरी ये क्यूब करोगे तो 8 इंटू टेन रेस की power minus twenty four into N A के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। यहां से 4 और 2 आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये होगा 2 इंटू टेन रेस की power minus twenty three N A के बराबर आएगा। ये आपके पास मोलर वेट आए। अब आपको नंबर ऑफ एटम्स निकालने, तो पहले आप नंबर ऑफ मोल्स निकाल दीजिए। नंबर ऑफ मोल्स जो आएगा डब्ल्यू बटा एम, डब्ल्यू आपके पास कितना दे रखा है 100, और एम की वैल्यू आपने कैलकुलेट करी 2 इंटू टेन की power minus twenty three multiply by upon N A, ये वाली वैल्यू आ गई। अब यहां से हम क्या निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ मोल्स आ गए तो नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट कर लोगे। तो नंबर ऑफ एटम्स कैसे कैलकुलेट करोगे, आप लोग क्या करोगे एन ए से मल्टीप्लाई करो, ये नीचे तो एन ए था ही और ऊपर एन ए से मल्टीप्लाई करो तो नंबर ऑफ एटम्स आएगी। तो यहां से एन ए एन ए आपस में कैंसिल आउट हो गया। इसको आप सॉल्व करोगे तो 50 इंटू टेन इसकी पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, मतलब ये वाला जो होगा 5 इंटू, सॉरी ये प्लस में ऊपर की तरफ जाएगा तो प्लस ट्वेंटी थ्री, तो यहां से 5 इंटू टेन रेस की पावर ट्वेंटी फोर के बराबर आएगा। तो इसका आंसर जो है वो कौन सा आएगा बेटा, फर्स्ट के बराबर आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next 18, to get N type semiconductor germanium should be doped with. तो जाहिर सी बात है एन टाइप के सेमीकंडक्टर बनाने के लिए आपको किसके साथ डॉप करना पड़ेगा, नाइट्रोजन फैमिली के एलिमेंट के साथ डॉप्ट करना पड़ेगा। और नाइट्रोजन फैमिली का एलिमेंट कौन सा है, आर्सेनिक, तो आंसर सेकंड आ जाएगा। 19 प्रॉब्लम देखिए बेटा, what is the coordination number of sodium in Na2।
Na2O के अंदर सोडियम का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा? तो देखिए O minus two इसके अंदर एफसीसी को ऑक्यूपाई करेगा, ठीक है ना, and Na plus tetrahedral void को ऑक्यूपाई करेगा, ठीक है। तो टेट्राहेड्रल वॉइड का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है? चार के बराबर, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा? फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next problem, which of the following metal oxide is ferromagnetic nature and used in video, video tapes? तो सिंपल सी बात है, फेरोमैग्नेटिक जो होता है F E C O N I Z D and C R O two, generally ये वाले होते हैं, ठीक है ना। और वीडियो टेप में यूज कौन सा होता है? C R O two, तो C R O two video tape में होता है, आंसर थर्ड वाला हो जाएगा। Next problem, a crystal is made of a particle X, crystal X Y and Z से मिलके बने। X form FCC packing, X क्या करता है? एफसीसी की पैकिंग को ऑक्यूपाई करता है, मतलब कॉर्नर्स पे प्रेजेंट होगा और उसके साथ साथ फेस सेंटर पे प्रेजेंट होगा। Y occupy all octahedral void, Y occupy जितने भी ऑक्टाहेड्रल वॉइड है उसको ऑक्यूपाई करेगा। ऑक्टाहेड्रल वॉइड एज के सेंटर पे और बॉडी के सेंटर पे प्रेजेंट होगा। Same Z occupy all tetrahedral void, Z किसको ऑक्यूपाई करता है? जितने भी टेट्राहेड्रल वॉइड है, टेट्राहेड्रल वॉइड बॉडी डायगोनल पे प्रेजेंट होगी, एक बॉडी डायगोनल पर दो टेट्राहेड्रल वॉइड प्रेजेंट होंगे, ठीक है ना। If all the particles along one body diagonals are remove, एक बॉडी डायगोनल के अराउंड आपके पास अगर uh, सभी पार्टिकल्स हटाया दिया जाए तो सीधी सी बात है बॉडी डायगोनल इस डायरेक्शन में होगा जिसमें दो तो कॉर्नर से हटेंगे, एक सेंटर से हटेगा और दो बॉडी डायगोनल, दो पार्टिकल टेट्राहेड्रल वॉइड के हट जाएंगे बॉडी डायगोनल में प्रेजेंट, इस वजह से, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक्स, एक्स किसको ऑक्यूपाई कर रहा था? एफसीसी को ऑक्यूपाई कर रहा था, और एफसीसी को ऑक्यूपाई करेगा तो कॉर्नर्स पहले कितने थे? आठ, अब कॉर्नर्स कितने बच जाएंगे? छह बच जाएंगे। क्यों? क्योंकि बॉडी डायगोनल पर दो कॉर्नर्स प्रेजेंट होंगे, इस वजह से वहां से हट जाएंगे। एक का कंट्रीब्यूशन कितना होता है? वन बाई एट, तो six into one by eight plus face centre पे भी तो प्रेजेंट है, टोटल फेसेस कितनी होती? छह, इसका एक का कंट्रीब्यूशन कितना होता है? वन बाई टू, तो यहाँ पे वन बाई टू आएगा। सेम वाई किसको ऑक्यूपाई कर रहा है? वाई ऑक्टाहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई कर रहा है। टोटल ऑक्टाहेड्रल वॉइड में एक तो बॉडी के सेंटर पे, बॉडी के सेंटर वाला तो बॉडी के डायगोनल के अंदर आ रहा है, इसलिए वो वहां से रिमूव हो जाएगा। तो बाकी बचे किस पे? ए सेंटर पे, और ए सेंटर टोटल एजेस होती कितना? बारह, एक का कंट्रीब्यूशन कितना होगा? वन बाई फोर के बराबर, तो यहाँ पे twelve into one by four के बराबर। सेम फिर बाद में जेड की वैल्यू की बात करें, Z occupy all tetrahedral void, tetrahedral void total कितने होते हैं? आठ एक एफसीसी के अंदर, लेकिन आठ के अंदर से ध्यान रखना बॉडी डायगोनल के अलोंग कितने हट गए आपके पास? दो हट गए, तो पीछे कितने बचेंगे? छह के बराबर वही। अब इनका आपको क्या निकालना है? रेशियो निकालना। अब देखो रेशियो निकालोगे तो यहां से आपके पास क्या आएगा? थ्री डिवाइड बाय फोर, ठीक है, थ्री डिवाइड बाय फोर प्लस ये आएगा थ्री, यहाँ से रेशियो निकालोगे तो ये वाली वैल्यू कितनी आएगी? थ्री के बराबर, ठीक है, और यहाँ पे कितना आएगा? सिक्स, तो ये कितना होगा? थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस कितना होगा ये? फिफ्टीन डिवाइड बाय फोर, और यहाँ पे थ्री डिवाइड बाय थ्री डिवाइड बाय वन और सिक्स डिवाइड बाय वन। थ्री से अगर आप कैंसिल आउट कर लोगे ना तो यहाँ से आएगा फाइव डिवाइड बाय फोर और यहाँ पे वन डिवाइड बाय वन और यहाँ पे आपके पास टू डिवाइड बाय वन। आप इसको किससे करोगे, फोर से मल्टीप्लाई, फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव रेशियो फोर रेशियो कितना आएगा, एट के बराबर। तो ऐसा जो मैच कर रहा है वो किसमें कर रहा है, फोर्थ के अंदर X five Y four Z eight वाला मैच कर रहा है, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आंसर आ जाएगा। ठीक है, next problem, what is the distance between two consecutive layers in graphite. Graphite की टू कॉन्सेक्यूटिव लेयर्स के बीच की जो डिस्टेंस होती है ना वो अप्रोक्सीमेटली 340 पिकोमीटर मतलब 3.4 एंगस्ट्रॉम के बराबर होती है। तो आपका आंसर कौन सा आएगा, थर्ड के बराबर आ जाएगा। ठीक है बेटा, next problem, the crystal system has A is is not equal to B, not equal to C, alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to 90 degree. तो ये वाला कौन सा होता है, टेट्रागोनल होता है। आपका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड। ठीक है बेटा, next problem, coordination number of carbon in diamond. तो जाहिर सी बात है डायमंड के अंदर कार्बन जनरली एफसीसी को ऑक्यूपाई करता है as well as alternate tetrahedral void को। तो टेट्राहेड्रल वॉइड का कोऑर्डिनेशन कितना होता है, फोर, तो इसका भी आपके पास कितना आएगा, फोर्थ के बराबर। नेक्स्ट प्रॉब्लम, ये octahedral interstitial void is surrounded by, octahedral interstitial void का कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है कितना होता है, सिक्स के बराबर। तो कितने स्पेयर द्वारा घिरा होगा, सिक्स स्पेयर द्वारा घिरा होगा। Next problem, which of the following has metallic bond. तो बेसिकली मेटल्स के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, मेटालिक बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, और मेटल यहाँ पे केवल एक ही है, कौन सा, थर्ड वाला, आंसर थर्ड हो जाएगा। Next problem, the number of atoms in, इतने एटम्स बीसीसी यूनिट सेल के अंदर दे रखे, ठीक है ना। अब जरा ध्यान दो, 12 into ten is about twenty three BCC unit cell दे रखी, एक यूनिट सेल के अंदर आपके पास टोटल नंबर ऑफ एटम्स जो होते हैं वो टू के बराबर, एक बीसीसी के अंदर। तो बीसीसी के अंदर जेड की वैल्यू कितनी होती है, टू के बराबर, ठीक है ना। तो अब नंबर ऑफ यूनिट सेल इतनी दे रखी, तो जाहिर सी बात है number of atoms 12 into zero eight into ten is about twenty three को आप कैसे मल्टीप्लाई करो, टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वाली वैल्यू आएगी twenty four point one six into ten is about twenty three. तो आंसर कौन सा आएगा, सेकंड। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, ionic radius of RB plus and I minus are 1.46 and 2.16 angstrom respectively, possible type of structure of ionic crystal. तो आप क्या कर लीजिए, इसके अंदर रेडियस रेशियो निकाल दीजिए। रेडियस रेशियो की वैल्यू 1.46 अपॉन में क्या आएगी 2.16, इसकी वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेटली 0.6 के अराउंड, ठीक है ना। अब आपको मालूम होना चाहिए 0.414 से लेकर 0.414 से लेकर 0.732 के बीच की जो वैल्यू होती है ना, उसके अंदर ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर आता है। इस वजह से ऑक्टाहेड्रॉन वाला आपके पास कौन सा आएगा, आपके पास एक तरह से NaCl type का स्ट्रक्चर आएगा। क्यों? क्योंकि वहां पे वॉइड जो ऑक्यूपाई होगा ना वो ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई हो जाएगा, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड।
The appearance of colour in solid alkali metal halide is generally due to, simple सी बात है, एफ सेंटर के कारण, तो फोर्थ आ जाएगा। Next, the minimum distance between tetrahedral void and octahedral void. Tetrahedral void जो प्रेजेंट होता है वो कॉर्नर से वन फोर्थ डिस्टेंस, कॉर्नर से root three by four distance पे प्रेजेंट होता है बॉडी डायगोनल पर, जबकि ऑक्टाहेड्रल वॉइड बॉडी के सेंटर पे प्रेजेंट होगा, तो बॉडी के सेंटर से उसकी distance root three by four के बराबर होगी। तो आपका आंसर कौन सा आएगा? थर्ड वाला। Next problem, which of the following is amorphous solid. Simple सी बात है, क्वार्ट्ज जो, क्वार्ट्ज ग्लास जो है वो एमॉर्फस सॉलिड का एग्जांपल है। Next problem, the arrangement of ZnS ion sperrylite. Sperrylite structure के अंदर ध्यान रखना एफसीसी को ऑक्यूपाई करता है, जबकि वुडजाइट के अंदर बेसिकली आपके पास, अ, एचसीसीपी, एचसीपी स्ट्रक्चर को फॉलो करेगा। Next, how many unit cell are present in cubic shape ideal crystal of NaCl of mass 1 gram. ठीक है ना, आपके पास मास दे रखा है, मतलब W की वैल्यू दे रखी है 1 ग्राम के बराबर। ठीक है बेटा, तो यहाँ से आप मोल्स निकाल सकते हो। मोल्स बराबर कितना है, 1 डिवाइड बाई एक तरह से Na का जो होता है थर्टी, सॉरी Cl का 35.5 और इसका कितना आएगा 23, उसको जोड़ोगे तो 58.5, तो ये तो आएगा नंबर ऑफ मोल्स। ठीक है ना, नंबर ऑफ मोल्स की हेल्प से नंबर ऑफ एटम्स निकाल दोगे। ठीक है ना, तो नंबर ऑफ एटम्स जो होंगे 1 डिवाइड बाई 58.5 इंटू 6.023 इंटू टेन रेस की पावर 23, ये आपके पास क्या आएगा नंबर ऑफ एटम्स। लेकिन आपके पास पूछा क्या क्या है, नंबर ऑफ यूनिट सेल पूछा है। क्या पूछा है, नंबर ऑफ यूनिट सेल पूछा है। ठीक है ना, तो आप नंबर ऑफ यूनिट सेल कैसे निकालोगे, तो बेसिकली NaCl के अंदर एक फॉर्मूले के अंदर ध्यान रखना Na4Cl4, मतलब यानी कि चार फॉर्मूले बनते हैं एक यूनिट सेल के अंदर चार। ठीक है ना, मतलब चार NaCl मिलके एक यूनिट सेल को बनाते हैं, कितने, एक। तो सिंपल सी बात, एक NaCl होगा वो कितना यूनिट सेल बनेगा, वन डिवाइड बाई फोर। ठीक है ना, तो आपके पास नंबर ऑफ एटम्स या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कह, कह सकते हो, यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो होंगे इतने प्रेजेंट है, तो इसके अंदर नंबर ऑफ यूनिट सेल कितने है, one divide by four into one divide by fifty eight point five into six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ठीक है ना, इसका जो भी आंसर आता है आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा, next problem, which of this is ferrite. Ferrite का सिंपल सा फॉर्मूला है M G F two O four. ठीक है, What is the percentage of Fe plus three Fe zero point nine three O one, ठीक है ना। देखो इसके अंदर आपको क्या पूछा है, Fe zero point nine three O. इसमें आपको जाहिर सी बात इसमें दो टाइप के ऑक्सीजन स्टेट है, plus two and plus three. आपको बताना है प्लस थ्री का कंपोजिशन कितना है। मैं मान लो इसका पर, इसका कंपोजिशन एक्स मान लेता हूँ, तो जाहिर सी बात इसका कितना होगा zero point nine three minus x के बराबर, क्योंकि टोटल जीरो पॉइंट नाइन थ्री, ठीक है ना। आप इसको ऑक्सीडेशन नंबर वाले मेथड से कर सकते हो। टोटल ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होना चाहिए, जीरो के बराबर। इसका कितना है plus two into point nine three minus x, ठीक है, प्लस यहाँ पे क्या आएगा plus three x minus oxygen का कितना होगा माइनस टू, टोटल सम जो होगा जीरो के बराबर। तो यहाँ से आप क्या करोगे, एक्स की वैल्यू को कैलकुलेट करोगे, ठीक है ना। एक्स की वैल्यू को कैलकुलेट करने के बाद आपको निकालना है percentage of Fe plus three, ठीक है ना। Percentage of Fe plus three, x की वैल्यू Fe plus three की फॉर्म में, प्लस टोटल कितना है Fe zero point nine three into क्या करोगे हंड्रेड, इससे परसेंटेज जो आएगा अप्रोक्सीमेटली फिफ्टीन परसेंट के बराबर आएगा। तो आपका आंसर कौन सा आएगा, फिफ्टीन के बराबर आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next problem, inter atomic distance between CC and SiC are this, ठीक है ना। मतलब सीसी के बीच की डिस्टेंस, हम इसकी डिस्टेंस रेडियस आर वन और इसकी आर वन मान लेते क्योंकि सेम है, तो टू are one जो होगा ना वो किसके बराबर होगा, वन फिफ्टी फोर के बराबर। तो यहाँ से मैं आर वन की वैल्यू कैलकुलेट करूंगा तो one fifty four divide by two, तो यहाँ से कितना आएगा सेवेंटी सेवन के बराबर आ जाएगा, ठीक है, सेम। यहाँ पे क्या करें एस आई सी, एस आई सी का मतलब क्या होगा, एक तरह से इन दोनों के बीच बॉन्ड है, इसकी रेडियस are to मान लेते हो, सी की रेडियस आर वन हमने पहले मान चुके, तो R one plus R two की वैल्यू जो है वो किसके बराबर होनी चाहिए, वन एटी एट पिकोमीटर के बराबर होनी चाहिए, ठीक है ना। अब आर्गन की वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया, तो यहां से are to की वैल्यू को आप क्या करोगे, कैलकुलेट करोगे, तो are to बराबर क्या आएगा one eighty eight minus seventy seven, तो सॉल्व करोगे तो कितना आएगा वन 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 पिकोमीटर के बराबर आ जाएगा, ठीक है भाई। Next problem, the compound has the compound forms HCP in 0.5 moles of this compound, total number of voids and tetrahedral voids बता रहे हैं, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, अगर नंबर ऑफ एटम्स कितने n है, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ वॉइड जो होंगे थ्री एन के बराबर, ठीक है ना। एंड टेट्राहेड्रल वॉइड जो होंगे किस, किस, किसके बराबर आएंगे, टू एन के बराबर, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल वॉइड जो होते हैं एन के बराबर और टेट्राहेड्रल वॉइड होंगे टू एन, तो टोटल नंबर ऑफ वॉइड कितना आएगा थ्री एन के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। अब पूछा क्या क्या है, जीरो पॉइंट फाइव मोल दे रखा है, तो जीरो पॉइंट फाइव को six point zero two three into ten raise की पावर ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करोगे ना, तो ये वाली जो वैल्यू आएगी एक तरह से आपके पास क्या है, नंबर ऑफ एटम्स की वैल्यू आ जाएगी। अब आपको चाहिए क्या, आपको चाहिए कि भाई number of total number of void बताने, तो टोटल नंबर ऑफ वॉइड तो किसके बराबर, थ्री एन के बराबर, तो इसको थ्री से क्या करोगे मल्टीप्लाई, थ्री इंटू पॉइंट फाइव into six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, मतलब ये वन पॉइंट फाइव होगा, वन पॉइंट का फाइव का, अ, सिक्स टाइम्स कितना होगा, नाइन के बराबर। तो यहाँ पे नाइन केवल इसी के अंदर आ रहा है। फिर दूसरी बात टू एन की वैल्यू की बात करें, टू एन का मतलब क्या होगा, two into zero point five into six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पे ये वाली वैल्यू कितनी आ रही है, वन, मतलब वैल्यू कितनी आएगी six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो आपका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड वाला आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम, ठीक है, The metal crystallize into two cubic faces, दो क्यूबिक फेसेस है एफसीसी एंड बीसीसी, ठीक है ना, एफसीसी एंड बीसीसी को ऑक्यूपाई कर रहा है। तो एफसीसी के अंदर Z1 की तो वैल्यू कितनी आएगी, एक तरह से आप फोर, जबकि Z2 की वैल्यू कितनी आएगी, टू के बराबर आ जाएगी, क्योंकि बीसीसी को ऑक्यूपाई कर रहा है। वो is the unit, uh, edge length, इसकी एज लेंथ ए वन जो दे रखी है थ्री पॉइंट फाइव एंगस्ट्रॉम के बराबर दे रखी है, जबकि इसकी एज लेंथ जो दे रखी है थ्री एंगस्ट्रॉम दे रखी है। आपको बताना क्या है, uh, ratio of density of FCC and, uh, BCC would be, density का फॉर्मूला होता है Z into M divide by क्या आएगा, A cube into N A, ठीक है ना। आपको रेशियो निकालना है, तो D one divide by D two would be equal to, आपके पास मेटल आपके पास क्या है, सेम है, और मेटल सेम है तो इसका मतलब एम की वैल्यू क्या होगी, सेम, एन ए आपके पास सेम, तो इसको ऐसे लिखते हो Z one divide by Z two into A one A two का स्क्वायर अपॉन क्या लिख सकता हूँ, ए वन का स्क्वायर के बराबर लिख सकता हूँ। जेड वन की वैल्यू आपके पास कितनी दे रखी है, जेड वन की वैल्यू फोर, जेड टू की वैल्यू टू के बराबर इंटू ए, ए टू की वैल्यू थ्री एंगस्ट्रॉम अपॉन वो वाली वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव एंगस्ट्रॉम के बराबर, सॉरी क्यूब की फॉर्म है, ये क्यूब है, तो यहाँ से क्या है क्यूब, इस वैल्यू को सॉल्व करोगे तो आपका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। आगे देखो, which of the following is covalent solid, simple सी बात है, ये वाला डायमंड कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, ग्रेफाइट भी कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, ये तो आए नहीं, ये हो नहीं सकता, लेकिन fourth option diamond and graphite both दे दिया, तो आपका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है बेटा। फोर्टी प्रॉब्लम देखते हैं बेटा। The crystalline C S C has density three point nine eight eight gram per centimetre cube. यहाँ पे डेंसिटी दे रखी बेटा कितनी, three point nine eight eight gram per centimetre cube, ठीक है। The volume occupied by the single C S ion pair in the crystal will be, देखो डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है ना, Z into M divide by क्या आएगा, A cube into N A, ठीक है। डेंसिटी की वैल्यू जो आपके पास दे रखी है three point nine eight eight, that would equal to Z की वैल्यू सी एस सी एल के लिए कितने आएगी, वन के बराबर, एम, एम आपके पास सी एस सी एल का दे रखा है वन सिक्सटी एट पॉइंट फोर के बराबर, ठीक है, अपॉन में ए क्यूब की वैल्यू निकाली, एन ए की वैल्यू six point zero two three into ten S की पावर ट्वेंटी थ्री। यहां से आप क्या करोगे, ए क्यूब की वैल्यू निकालोगे, आपको वॉल्यूम ही पूछा है और इसको कैलकुलेट करोगे तो रफ वैल्यू आपके पास seven point zero one four into ten की power minus twenty four twenty three centimetre cube के बराबर आई। तो आपका आंसर कौन सा है बड़ा, second. Thank you very much.